Hello everyone, welcome to Unacademy Let's Crack UPSC CSE Hindi. मैं Rinku Singh स्वागत करती हूँ आप सब लोगों का। तो आज कई दिनों बाद मैंने upinder singh की क्लास ले रही हूँ मैं, और upinder singh की क्लास में हम लोगों ने चैप्टर चैप्टर फाइव, ठीक है, चैप्टर फाइव हम लोगों ने शुरू कर दिया है। और चैप्टर फाइव, चैप्टर फाइव, एक second, exactly. Hello everyone, welcome to Unacademy Let's Crack UPSC CSE Hindi. मैं Rinku Singh स्वागत करती हूँ आप सब लोगों का। तो आज कई दिनों बाद upinder singh की क्लास ले रही हूँ मैं, और जितने लोग भी upinder singh की इस क्लास को फॉलो करते हैं, हिस्ट्री ऑप्शनल वाले, जीएस वाले, तो आप लोग इस सेशन को भी ध्यान से लीजिएगा, क्योंकि इसमें हम लोग गुप्त और Vakataka, गुप्त ये चैप्टर नाइन में, चैप्टर नाइन में मैंने गुप्तों का राजनीतिक इतिहास बता दिया था। आज वाकाटकों के बारे में बताऊंगी और फिर मैं गुप्त और Vakataka प्रशासन के बारे में बताऊंगी। तो यहाँ से कई ऐसी प्रशासनिक शब्दावलियां हैं जो आप लोगों से पूछी जाती हैं, उन पर क्वेश्चंस, उन टर्म्स पर क्वेश्चंस आते हैं। जैसे ट्वेंटी ट्वेंटी के प्रीलिम्स में भी इन टर्म्स पर क्वेश्चन आया हुआ था। तो बिल्कुल इस उसको देखते हुए एक ये इम्पॉर्टेंट, इम्पॉर्टेंट क्लास है और बहुत ध्यान से सभी कीवर्ड्स को आप नोट करते हुए चलेंगे, ठीक है। तो Unacademy जहाँ पर आकर आपकी तैयारी कंप्लीट होती है, आपकी खोज खत्म होती है और आपको यहाँ पर आकर एक तरह से आधी मंजिल मिल जाती है। वो इंग्लिश वाली कहावत सुना है ना आपने कि अगर आपकी स्ट्रैटेजी अच्छी है तो आज, अगर प्लानिंग सही है तो आधा काम तो आपका भी हो गया, आधा काम हो गया, आधा हो जाए वो हो ही जाता है, उसकी भी गारंटी होती है। तो अगर सही जगह, सही तरीका आप लोग चुन लेते हैं अपनी तैयारी के लिए, सही कोचिंग का चुनाव, सही क्लास का चुनाव, सही मेंटर का चुनाव बहुत ज़रूरी है आपके लिए। तो ये Unacademy आपके लिए बिल्कुल राइट चॉइस है। तो यहाँ पर daily live classes, test, quizzes, पूरा स्ट्रक्चर्ड कोर्स आप लोगों का यहाँ पर कंप्लीट कराया जाता है। तो इसके लिए आपको Unacademy का एक लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है और यहाँ पर लर्निंग ऐप डाउनलोड करते ही जैसे ही वहाँ पर कोर्स सेलेक्ट करते हो आप UPSC CSE, आपको हंड्रेड प्लस टॉप के एडुकेटर्स आपको यहाँ पर मिल जाते हैं, जिनके साथ आप अपनी तैयारी कंप्लीट कर सकते हैं। पूरा कॉम्प्रिहेंसिव सिलेबस यहाँ पर आपका कवर कराया जाता है और यहाँ पर पंद्रह सौ से ज़्यादा, पंद्रह सौ से ज़्यादा यहाँ पर कोर्सेज हैं और ये आपकी तैयारी को, तैयारी को बिल्कुल फुल स्पीड एक आप कह सकते हैं कि गति प्रदान करती हैं। और आप रिकॉर्डेड क्लासेस देख के भी अपनी तैयारी कंप्लीट कर दे सकते हो। और लाइव क्लास लेना है तो जैसा कि मैं आपको दो तीन दिन से बता रही थी कि 2021 के लिए, 2022 के लिए, 2023 के लिए 14 दिसंबर से और 15 दिसंबर से कई सारी बैचेज शुरू हो गई हैं। तो यहाँ पर आने के लिए आपको प्लस और आइकॉनिक दो तरीका बचता है। तो आइकॉनिक Subscription और प्लस Subscription के में फ़र्क क्या है और दोनों की फीस में क्या फ़र्क है वो मैं आपको बता देती हूँ। तो प्लस Subscription आप लेते हो तो चौवालीस हज़ार पाँच सौ पचास रुपये में वन ईयर का, चौंसठ हज़ार आठ सौ में टू ईयर का और एटी वन थाउजेंड में आपका थ्री ईयर का है मेरे कोड के साथ। और आइकॉनिक Subscription आप लेते हैं तो आइकॉनिक Subscription में फ़ी थोड़ी ज़्यादा है क्योंकि यहाँ पर आपको एक पर्सनल कोच मिलता है और उस पर्सनल कोच के साथ, उस मेंटर, उस गाइड के साथ आप अपनी तैयारी करते हैं। तो इसमें बासठ हज़ार पाँच सौ पचास रुपये में आपका वन ईयर का, छियानवे हज़ार तीन सौ में आपका टू ईयर का और एक लाख छब्बीस हज़ार नौ सौ में आपका थ्री ईयर का। ये पूरी आपकी तैयारी होती है इसमें। और आप ईएमआई से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। ईएमआई से आपका जो है बारह महीने वाला पाँच हज़ार का है, दो साल वाला चार हज़ार महीने का देना पड़ेगा और तीन साल वाला आपको पैंतीस सौ रुपये, पैंतीस सौ रुपये महीने का पड़ेगा। इसके लिए आप क्रेडिट कार्ड बनवा लीजिए, ठीक है। क्रेडिट कार्ड आप बनवा लो, क्रेडिट कार्ड से ही पेमेंट करना, बाकी कोई और सोर्स मत चूज करना क्योंकि फिर वहाँ पर आपको, आपको जो मेंटर है आपका, जो कोच आप लेना चाहोगे तो वो नहीं मिलेगा आपको, ठीक है। तो क्रेडिट कार्ड और बाकी सोर्सेज उतने रिलायबल भी नहीं कहे जाएंगे। क्रेडिट कार्ड यूज करते हो आप पेमेंट के लिए तो आप सीधा किसी न किसी educator से, जैसे मेरा कोड यूज करते हो तो आप मेरे साथ डायरेक्टली आप टच में रहेंगे, कांटेक्ट में रहेंगे। तो ऑप्शनल के लिए भी आप सिर्फ Subscription ले सकते हैं। तो pub ed, P S I R, psychology, sociology, geography, history, economics, anthropology, zoology, agriculture, mathematics, commerce, law, management, Maithili साहित्य, हिंदी साहित्य, कन्नड़ साहित्य, इंग्लिश साहित्य, ये सभी, ये सभी आप।
ऑप्शनल के सब्जेक्ट्स, इनमें से कोई भी हो, इन सब की ही पढ़ाई होती है। और भी बहुत सारे ऑप्शनल के सब्जेक्ट्स हैं जिनकी पढ़ाई Unacademy पर होती है। तो सिर्फ ऑप्शनल के लिए Subscription आप चौबीस हज़ार सात सौ पचास रुपये में ले सकते हैं मेरे इस कोड के साथ। और चौबीस हज़ार सात सौ पचास रुपये में आपका वन ईयर का, छत्तीस हज़ार में, पैंतालीस हज़ार में आपका, छत्तीस हज़ार में दो साल का, पैंतालीस हज़ार में तीन साल का, एक महीने से लेकर छत्तीस महीने तक का आपका इसमें है Subscription प्लान। आपको मैं ये कहूँगी कि आप कम से कम एक साल का ज़रूर लेना। तो ये मेरा टेलीग्राम लिंक है, यहाँ पर आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं और यहीं पर आपको मेरे सेशन का पीडीएफ भी मिलता है। तो RINKULIVE मेरा कोड है, use my code to subscribe the Unacademy. तो सबसे पहले बात करते हैं दक्कन के Vakataka की। जैसे मैं आज इसके बाद पढ़ाऊंगी आप लोगों की Vakataka वंश के अधीन प्रशासन कैसा था, गुप्तों का प्रशासन कैसा था। तो सबसे पहले देखिए कि Vakataka जो कि डेक्कन में आए थे, ये जो Vakataka थे ये डेक्कन में थे, और ये आप ये समझ लो कि डेक्कन में सातवाहनों, जो सातवाहन जो थे, सातवाहनों की जगह पर ये थे Vakataka. तो इनके बारे में हमें कैसे पता चलता है? तो कई अभिलेखों में, पुराणों में, पुराणों में भी इनका उल्लेख है, कई साहित्यिक स्रोतों में इनका उल्लेख मिलता है हमें। पर इनके निवास स्थान को लेकर विवाद बना हुआ है कि आखिर ये थे कहाँ के। तो इनका निवास स्थान के बारे में हमें एग्जैक्टली पता नहीं चलता है। और अब इसमें अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग राय दिए हैं। तो क्योंकि जैसे एकदम से ये मान लेना कि ये यहीं के थे, ये थोड़ा सा एनालिटिकल नहीं कहा जाएगा। आपको एक दो वो देना पड़ेगा, स्पेशली ऑप्शनल वालों को, कि भाई ये कहाँ के थे। तो ये कुछ विद्वान तो मानते हैं कि दक्षिण भारत के थे। क्यों मानते हैं कि वो दक्षिण भारत के थे? तो इस सिद्धांत के पीछे जो आंध्र प्रदेश से एक अलग से ही अभिलेख, विच्छिन्न अभिलेख मिल जाता है हमें, और उस पर लिखा है Vakataka. ठीक है, Vakataka लिखा है। ये, ये अभिलेख हमें कहाँ से मिला है? ये मिला है हमें आंध्र प्रदेश से। तो Vakataka अभिलेख और पल्लव शासक जो है, जैसे शिव स्कंद बर्मन, इनके द्वारा जो है हीरे हद गली और माइडा वोलू, हीरे हद गली और माइडा वोलू से प्राप्त अभिलेख जो हुए हैं, जो अभिलेख मिले हैं यहाँ से, उसमें कुछ शब्दावलियों का इस्तेमाल किया गया है। जैसे जैसे जो शब्दावलियों का इस्तेमाल किया गया उसमें समानता है। एक तो आंध्र प्रदेश से हमें मिल जाता है अभिलेख, और वहीं पर जो है हीरे हदगली और माइडा बोलू जो ये अभिलेख है, तो यहाँ से हमें ये मतलब कुछ ऐसी शब्दावलियां हम लोगों को मिलती हैं कि जो पल्लव शासकों ने भी इस्तेमाल किया है और Vakataka शासकों ने भी, Vakataka शासकों ने भी इस्तेमाल किया है इसको। तो इसको, इसको देखते हुए, इसको देखते हुए लोग बताते हैं कि ये लोग दक्षिण के थे, ठीक है, ये लोग दक्षिण के हैं थे, ये ऐसा बताते हैं। तो ये जो है आपका आ, इसमें एक समानता क्या मिलती है, तो विंध्य शक्ति द्वितीय, विंध्य शक्ति द्वितीय के वासिम पट्टिकाओं में और प्रवर सेन के लिए हारिति पुत्र का वो हुआ है, हारिति पुत्र उपाधि का इस्तेमाल किया गया है। उसी तरह सर्वसेन ने धर्म महाराज, धर्म महाराज जैसी उपाधियों का प्रयोग किया है। तो ऐसी उपाधियां पल्लव शासकों में भी मिली हैं। पल्लव और पल्लव, कदम्ब, चालुक्य, ये शासक भी ऐसी उपाधियों का इस्तेमाल करते थे जो कि दक्षिण के शासक थे। तो आंध्र प्रदेश के अलग-अलग जगह से इनका अभिलेख मिलना, अमरावती, माइदावोल्लू, हीरे हदगली, ठीक है, यहाँ से अलग-अलग इनका अभिलेख मिलना और हारिति पुत्र धर्म महाराज जैसी उपाधियां धारण करना जो कि दक्षिण के शासक धारण करते थे, पल्लव, कदम, चालुक्य, तो इनको कुछ विद्वान दक्षिण का शासक मानते हैं। और हरिसेन जो कि Vakataka शासक, शासक था वत्सगुल्म वंश का अंतिम Vakataka शासक। वत्सगुल्म वंश के बारे में भी आपको बताऊंगी, कई बार बाद में Vakataka अलग-अलग उसमें बटे थे। तो इसमें उल्लेख किया गया है कि इनके जो मंत्रियों में से, हरिसेन के मंत्रियों में से किसी एक का परिवार वरलूर, वरलूर का निवासी था। तो इस वरलूर, वरलूर स्थान को आंध्र प्रदेश के हैदराबाद से 30 किलोमीटर दूर एक जगह है वेल्लूर, वेलूर से चिन्हित किया गया है वरलूर को। तो इससे भी लगता है कि ये दक्षिण भारत के, के होंगे। तो इन सभी संदर्भों में तो जब भी कभी आपसे पूछा जाएगा कि कैसे, अ, दक्षिण Vakataka शासक दक्षिण के हो सकते हैं, ऐसा किन साक्ष्यों के आधार पर साबित होता है, तो यही सब आप कुछ साक्ष्य देंगे। अजय मिस्त्री का मानना है कि अभिलेखों और पुराणों में दी गई सूचना के आधार पर यह स्पष्ट होता है कि राजवंश का प्रारंभिक क्षेत्र नर्मदा नदी के उत्तर में स्थित विंध्य का इलाका था। सबसे ज्यादा मान्य यही है।
क्योंकि इसका संस्थापक जो था वो विंध्य शक्ति था और पुराणों में पुराणों में इस राजवंश को विंध्यक नाम से संबोधित किया गया है। तो बाकी जैसा कि आप जानते हैं कि upinder singh के अलावा जो छोट बाकी जो इतिहासकार है, upinder singh आर्य शर्मा थोड़ा साक्ष्य वगैरह देते हैं, ज्यादातर इतिहासकार सीधा सीधा लिख देते हैं कि वो ये थे। तो इनको वैसे विंध्य क्षेत्र का ही माना जाता था। पुराणों ने भी इनको विंध्यक नाम से संबोधित किया है। और प्रारंभिक Vakataka शासकों में से एक थे प्रवरसेन प्रथम। तो प्रवरसेन प्रथम को पुराणों में कंचानक कंचानक नाम के नगर के संदर्भ में उल्लेख किया गया है कि वो कंचानक कंचानक उनकी राजधानी बताई गई है। तो कंचानक नगर में प्रवरसेन की बात की गई है और इस कंचानक को जो नचना है ना, मध्य प्रदेश का पन्ना जिले में नचना कुठार नचना, तो नचना के तलाई गांव के रूप में चिन्हित किया गया है कंचानक को, क्योंकि वहां से ऐसे कुछ पुरातात्विक स्रोत भी हमें मिलते हैं। इस स्थान से बहुत कई सारी Vakataka प्रारंभिक अभिलेख संरचनाएं हम लोगों को मिली हैं तलाई गांव से। तो इन सब तथ्यों से प्रमाणित होता है कि वाकाटकों ने सबसे पहले अपने को विंध्य क्षेत्र में स्थापित किया, जिसमें बुंदेलखंड और बहोलखंड का बड़ा हिस्सा पड़ता था, और यहाँ स्थापित होने के बाद इन्होंने दक्षिण की ओर विस्तार करना शुरू किया था और अंततः दक्कन की सबसे महत्वपूर्ण राजनीतिक शक्ति के रूप में ये लोग उभरे थे। तो दक्षिण में इनका मिलना ये भी है कि चलो इन्होंने विस्तारवादी नीति के तहत वहां तक गए होंगे, पर ये दक्षिण के थे ये नहीं माना जा सकता है। इनको यही माना जाता है कि ये लोग, इन लोगों ने जो है मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश का जो विंध्यन क्षेत्र है वहां से शुरुआत की थी और दक्कन तक फैलते हुए गए थे दक्षिण की तरफ। अब इनका शासन, शासन इनका थर्ड तीसरी शताब्दी माना जाता है। तीसरी शताब्दी के मध्य से लेकर पांचवी सदी के अंत तक या छठी शताब्दी की शुरुआत तक माना जाता है। यानी कुल मिलाकर आप ये मान सकते हो कि तीसरी से छठी, छठी सदी तक, पांचवी सदी के अंत तक और छठी सदी की शुरुआत तक, बाद के नहीं, छठी सदी के फर्स्ट डिकेड तक इनका माना जाता है। और ये Vakataka इसीलिए ज्यादा विख्यात है क्योंकि इनका वैवाहिक संबंध गुप्तों के साथ हुआ। तो गुप्तों के साथ हुआ, पद्मावती के नाग शासकों के साथ हुआ। ये पद्मावती, ये पद्मावती जगह भी मध्य प्रदेश में ही, मध्य प्रदेश में ही है, जो उस समय का बहुत इसकी चर्चा गौतमीपुत्र शातकर्णी की माता गौतमी बलश्री ने भी अपने अभिलेख में किया है। तो पद्मावती के नाग शासक, कर्नाटक के कदम्ब और आंध्र के विष्णु कुंडिनों के साथ था इनका वैवाहिक संबंध, यानी आंध्र तक इन्होंने वैवाहिक संबंध स्थापित किए थे।
तो विंध्य शक्ति इस राजवंश का संस्थापक था, जैसा कि मैंने बताया। पुराण विंध्यन कहते हैं और विंध्य शक्ति ही इस राजवंश का संस्थापक था। तो उसको देखते हुए इनका जो विंध्यन रेंज वाला जो वो है वो एकदम सही बैठता है कि ये लोग विंध्यन रेंज में थे। वन सेकेंड दीजिएगा। हम्म, ठीक है। तो विंध्य शक्ति इस राजवंश का संस्थापक था और हरिसेन के समय, हरिसेन वो वाला हरिसेन नहीं समुद्रगुप्त वाला, ये हरिसेन जो इस वंश का शासक था, उसके समय अजंता में एक अभी अजंता गुफा संख्या 16 के आगे अभिलेख लिखवाया गया है। तो अजंता अभिलेख में विंध्य शक्ति की सैन्य शक्तियों का काव्यात्मक चित्रण किया गया है कि विंध्य शक्ति काव्यात्मक चित्रण समझ रहे हैं ना, कि जैसे युद्ध में उसके घोड़ों के खुर से उड़ी धूल की आंधियां, उड़ी धूल की आंधियों ने आंधियों ने सूर्य को ढक लिया था। मतलब युद्ध में जब वो चला तो घोड़े का खुर यानी पैर, जब घोड़े दौड़ रहे थे तो उससे जो धूल की आंधी उड़ी थी उसने सूर्य को ढक लिया था। सेना सेना इतनी बड़ी थी और उसने अपनी भुजा की शक्तियों से संपूर्ण धरती को संपूर्ण धरती को जीत लिया। और विंध्य शक्ति की महानता की तुलना इंद्र से की जाती है, यानी पुरंदर से की जाती है, उपेंद्र यानी विष्णु जैसे देवताओं से की गई है। तो इसको काव्यात्मक चित्रण कहते हैं। पहले अभिलेख ज्यादातर प्रशस्ति के रूप में ही लिखे जाते थे और उसमें जैसे कविता की तरह जैसे उसकी प्रस्तुति काव्यात्मक कही गई। तो ये अजंता अभिलेख से हमें विंध्य शक्ति के बारे में ये सब पता चलता है। विंध्य शक्ति को द्विज भी कहा गया है, तो द्विज का मतलब होता है श्रेष्ठ, और ये ब्राह्मणों और क्षत्रियों को कहा गया था।
तो Vakataka अभिलेख में इस राजवंश के शासकों को विष्णु वृद्धि विष्णु वृद्धि गोत्र का ब्राह्मण ही बतलाया गया है। तो द्विज जो है श्रेष्ठ ब्राह्मणों को ही कहा गया था। बाद में द्विज शब्द का कई जगह ये उल्लेख आता है कि ये क्षत्रियों के लिए भी इस शब्द का इस्तेमाल हुआ। तो प्रवरसेन इस राजवंश का दूसरा शासक था। पुर, पुर, पुराण इसको प्रवीर कहते हैं, प्रवीर। तो प्रवरसेन इस राजवंश का दूसरा शासक था और इसने राज्य विस्तार दक्षिण में किया, विदर्भ और दक्कन से जुड़े हुए क्षेत्रों को इसने जीता प्रवरसेन ने। तो ये एक महानतम शासक, ये भी एक महानतम शासक था और Vakataka ब्राह्मण थे, इसमें कोई संदेह नहीं है। जैसे गुप्त, गुप्तों के उसको लेकर के वो डाउट रहता है, चर्चा होती है, बहस होती है कि आखिर गुप्त कौन थे, किस जाति से थे। तो प्रभावती गुप्ता की शादी क्योंकि हुई है वाकाटकों से, और प्रभावती गुप्ता का जो पुणे का जो ताम्रपत्र अभिलेख है उसमें जो उन्होंने अपनी वंशावली दी है, तो विष्णुवृद्धि गोत्र का उन्होंने बताया है वाकाटकों को, और Vakataka ब्राह्मण थे। तो इस तरह से कई बार गुप्तों को भी ब्राह्मण मान लिया जाता है, तो इनको उसमें, इनके अभिलेखों में इन्हें ब्राह्मण ही बतलाया गया है। और प्रवरसेन एक दूसरा प्रमुख शासक था, बल्कि अब तक आप ये कह सकते हैं कि सबसे महान शासक। तो इसकी राजधानी कांचानक थी, यानी आधुनिक नचना, और इसका जो पुत्र था गौतमी पुत्र, और एक नाग शासक भवनाग, नाग शासक भवनाग की बेटी के बीच विवाह हुआ था। रह पहले राजनीतिक विवाह होते थे संबंधों को मजबूत करने के लिए, संबंधों को मजबूत करने के लिए राजनीतिक विवाह हुआ करते थे। तो भवनाग की बेटी के बीच हुए विवाह के महत्वपूर्ण राजनैतिक संधि के रूप में देखा जाता है, यानी नाग शासकों के साथ इन्होंने एक तरह से राजनैतिक संबंध स्थापित किया था। और जो प्रवरसेन के द्वारा जो यज्ञ किए गए, याद रखिएगा कभी प्रवीर भी आ जाए, मेरे इस लेक्चर से किसको किसको फायदा होगा, तो जीएस वालों को, ऑप्शनल वालों को, UPSC, UPSC, UPSC optional plus GS और यूजीसी नेट, यूजीसी नेट वालों को भी इस लेक्चर से उतना ही फायदा होगा। तो इसमें मतलब वाजपेय और अश्वमेध, ठीक है, अश्वमेध यज्ञों का उल्लेख किया गया है क्योंकि प्रवरसेन ने अकेले चार अश्वमेध यज्ञ किए थे। और एक चीज नोट कीजिएगा कि ये रिकॉर्ड प्रवरसेन के नाम पर ही है, चार अश्वमेध यज्ञ करने का, चार अश्वमेध यज्ञ करने का रिकॉर्ड प्रवर सेन के नाम पर ही है जितने भी प्राचीन काल में शासक हुए हिंदू शासक। तो इसने चार अश्वमेध यज्ञ किए और भी मतलब इन्होंने कई सारे ब्राह्मण अनुष्ठान किए थे। तो प्रवर सेन प्रथम को इस तरह से आ, महान सम्राट की उपाधि दी गई है। और बाकी सभी जो शासक थे, जो अन्य शासक हैं, उनको मात्र महाराजा की उपाधि दी गई थी और इनको सम्राट सम्राट की उपाधि दी गई है, यानी एक बड़े भूभाग पर शासन करते थे। प्रवर सेन के बाद Vakataka दो भागों में बंट गए। पुराण तो कहते हैं चार, लेकिन हमें जो पुरातात्विक साक्ष्य मिला है उसके आधार पर हमें लगता है कि प्रवर सेन प्रथम के बाद वाकाटकों की दो शाखाएं हो गई थी, क्योंकि इस समय में इनके दो राजनीतिक केंद्र देखे जाते हैं। तो ऐसा होता है कई बार परिवार में होता है ना, एक फैमिली के लोगों का बंटवारा होता है, फिर उनकी कई शाखाएं हो जाती हैं। तो ऐसा होता है कि हो सकता है कि इन लोगों ने भी उत्तराधिकार में कुछ इस तरह का उस समय कोई विवाद हुआ हो, कोई इशू हुआ हो, तो ऐसा हो सकता है कि ये लोग दो भागों में बंट गए हों। तो पदमपुर, पदमपुर का नंदीवर्धिन, ठीक है, नंदीवर्धिन प्रवरपुर वंश और वत्सगुलम, वत्सगुलम का वंश। तो कई बार अभिलेखों से ये भी पता चलता है कि प्रवर सेन के जीवन काल में ही इन दो भागों में इनका विभाजन हो गया था, ठीक है, दो भागों में। तो पदमपुरा वाला जो है, जो पदमपुरा वाला का जो है प्रवरपुरा, प्रवरपुरा वंश का प्रतिनिधित्व रुद्रसेन प्रथम ने किया था, ये प्रवरसेन का उत्तराधिकारी था। तो पदमपुरा वाला जो है इसका प्रवरसेन, प्रवरसेन के वंशज ने किया, यानी रुद्रसेन प्रथम ने किया। और बाद के Vakataka अभिलेखों में उसे भावनाग का नाती कहा गया, यानी ये नाग शासकों से जो संबंध हुआ था तो ये उनसे शायद पैदा हुआ था, और ये महाभैरव का उपासक भी था। समुद्रगुप्त के इलाहाबाद प्रशस्ति में रुद्रदेव को रुद्रसेन नहीं भी मानते, तभी गुप्त सम्राट के सैन्य अभियानों के द्वारा हम निश्चित रूप से रुद्रसेन प्रथम प्रभावित हुआ होगा, ठीक है, और इसे गुप्त सम्राट की सर्वोच्चता स्वीकार करनी पड़ी होगी। यानी यहाँ पर, यहाँ पर रुद्रसेन, रुद्रसेन था इसके समय, मतलब उसमें जैसे क्या है कि मैंने आप लोग को पढ़ाया था समुद्रगुप्त का, तो समुद्र, समुद्रगुप्त के जो अभियान हुए थे तो उसमें एक शासक, डेक्कन में एक शासक का उल्लेख आता है और उसका मतलब उसका नाम है रुद्रदेव।
तो ये जो रुद्रदेव है उसको ही रुद्रसेन माना जाता है, उसको रुद्रसेन माना जाता है। तो कुछ लोग मुझे से ये कहती है upinder singh कि एक बार हम नहीं भी मानते हैं कि ये वही रुद्रसेन था, तो भी समुद्रगुप्त ने जब अभियान किए होंगे तो इनको अब समुद्रगुप्त की सर्वोच्चता तो स्वीकार करनी ही पड़ेगी, क्योंकि इस समय Vakataka ही है डेक्कन में समुद्रगुप्त के अभियानों के समय। समुद्रगुप्त के बाद ही तो चंद्रगुप्त द्वितीय हुए और उनकी पुत्री के साथ उनकी पुत्री का विवाह हुआ Vakataka वंश में। तो ये उस समय की बात है, समुद्रगुप्त के समय। तो रुद्रसेन का उत्तराधिकारी था पृथ्वीसेन। तो पृथ्वीसेन को Vakataka अभिलेखों में महान विजेता कहा गया है और इसकी तुलना की गई है कि ये इतना सत्यवादी था, सहिष्णु था, धैर्यशील था, इसकी बुद्धि, बुद्धि की मतलब बुद्धि की शुचिता जैसे गुणों के कारण इसकी तुलना महाभारत के नायक युधिष्ठिर से की गई है। यानी इतना ये शांत सत्यवादी था। पृथ्वीसेन की इस तरह से तारीफ की गई है। और कहा गया है कि नचना और गंज के अभिलेखों में कहा गया है कि व्याघ्र राज के द्वारा उसकी सत्ता को स्वीकार किया गया। तो पदमपुर उसके काल में एक महत्वपूर्ण प्रशासनिक केंद्र के रूप में विकसित हुआ और इसके जो है इसी के राज्यकाल के अंतिम चरण में इसके पुत्र रुद्रसेन द्वितीय का विवाह चंद्रगुप्त द्वितीय की बेटी प्रभावती गुप्ता के साथ हुआ। ठीक है, चंद्रगुप्त द्वितीय की। तो ये जैसे समुद्रगुप्त के समय रुद्रसेन प्रथम था, रुद्रसेन प्रथम का पुत्र हुआ पृथ्वीसेन और पृथ्वीसेन का पुत्र हुआ आपका चंद्र ये रुद्रसेन द्वितीय। ठीक है, तो एक सेकेंड दीजिएगा।
ठीक है, तो ऐसे मैं आप लोगों से जनरली ब्रेक नहीं लेती हूँ, आपको पता है कि थोड़ा आ, वो एक कुछ ज़रूरी ऐसे आ गया था, जनरली मैं देखती भी नहीं हूँ। हाँ जी, तो <clears throat> तो इसके जो है पृथ्वीसेन का पुत्र रुद्रसेन प्रथम, जिसको माना जाता है कि समुद्रगुप्त का समकालीन था, और रुद्रसेन प्रथम का पुत्र पृथ्वीसेन, पृथ्वीसेन का पुत्र हुआ रुद्रसेन द्वितीय, और रुद्रसेन द्वितीय का विवाह चंद्रगुप्त द्वितीय की बेटी प्रभावती के साथ संपन्न हुआ। और तो हम लोग ये बात करें पदमपुर वाला प्रवर सेन वाले ब्रांच की, और एक वत्सगुलम वाला ब्रांच हुआ था। तो रुद्रसेन की डेथ जल्दी हो गई थी, रुद्रसेन द्वितीय की मृत्यु जल्दी हो गई थी, तो इसका पुत्र दिवाकर सेन, दिवाकर सेन, दामोदर सेन और प्रवर सेन तृतीय, ये लोग नाबालिग थे अभी, ये लोग अभी नाबालिग थे, तो इसलिए प्रभावती गुप्ता लंबे समय तक प्रशासन का प्रभावती गुप्ता ने बागडोर संभाला था। और इसी समय बात होती है कि अपने पिता अपने पिता चंद्रगुप्त द्वितीय के प्रभाव में थी।
चंद्रगुप्त द्वितीय ने वाकाटकों के साथ अपनी पुत्री का विवाह इसीलिए किया था कि वो दक्षिण की तरफ विस्तार करने के लिए वाकाटकों का सपोर्ट, समर्थन जरूरी था, सहारा जरूरी था। और ऊपर से जब रुद्रसेन द्वितीय की मृत्यु हो गई तो प्रभावती गुप्ता ने पूरी तरह से अपने पिता के अनुसार ही शासन किया था। तो इस सब काल में वाकाटकों की राजधानी नंदीवर्धन थी। नंदीवर्धन, ये सब आपको यहीं पर, यहीं पर महाराष्ट्र में आपको यहाँ इस क्षेत्र में आपको मिलेगा। तो मीरे गांव, पट्टी गांव में प्रगाह प्रभावती के मुहरों पर उसे दो शासकों की माता बतलाया गया है। तो दिवाकर सेन, इसमें मतलब दो शासकों की माता का कैसे, क्योंकि ऐसा इसलिए कि दिवाकर सेन जब राजगद्दी पर बैठता है तो दिवाकर सेन मतलब जैसे ज्येष्ठाधिकार के नियम के अनुसार दिवाकर सेन को राजगद्दी पर बैठना था और दिवाकर सेन की मृत्यु राजगद्दी पर बैठने के पहले ही हो गई। तो उसके बाद उसके दोनों छोटे छोटे भाई दामोदर सेन और प्रवर सेन द्वितीय, दामोदर सेन और प्रवर सेन द्वितीय को गद्दी पर बैठाया गया। एक सेकेंड दीजिएगा, सॉरी। तो तो दो दोनों छोटे भाई, दोनों छोटे भाई गद्दी पर बैठे, इसलिए इनको दो शासकों की माता कहा गया। तो प्रवर सेन द्वितीय के शासनकाल में सबसे ज्यादा Vakataka अभिलेख निर्गत किए गए, निर्गत किए गए मतलब जारी किए गए, और ये जारी करने वाली थी प्रभावती गुप्ता। ये प्रभावती गुप्ता ने जारी किया इसको। तो प्रारंभिक अभिलेखों में नंदीवर्धन से निर्गत किया गया और बाकी को प्रवरपुरा से, प्रवर ये वर्धा जिला में पवनार में है ये, और स्वतंत्र रूप से प्रभावती गुप्ता ने किए। तो ये सभी इन्हीं अभिलेखों के आधार पर, इन्हीं अभिलेखों के आधार पर Vakataka, वाकाटकों का इतिहास लिखा गया है, आप समझ लीजिए। और एक बुक है सेतुबंध।
आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने सुना होगा, सेतुबंध या रावण बहो। ये प्राकृत भाषा में, प्राकृत भाषा में ये लिखी गई किताब है और ये राम की लंका यात्रा और रावण की विजय पर आधारित है। इसको लोग बताते हैं कि प्रवर सेन द्वितीय ने लिखा था। लोग बताते प्रवर सेन द्वितीय ने इसे लिखा था। तो प्रवर सेन द्वितीय की मृत्यु के बाद फिर उत्तराधिकार के लिए संघर्ष चलता है और इसमें नरेंद्र सेन को सफलता मिलती है, नरेंद्र सेन को। तो नरेंद्र सेन ने अपने अभिलेखों में दावा करता है कि ये कोसल, मेकल, मालव, इन सभी शासकों को अपने अधीन कर लिया है उसने। तो इसको हम अतिशयोक्ति कहेंगे कि क्योंकि इस समय तक इस समय तक Vakataka इतने शक्तिशाली नहीं थे। अगर ये प्रवरसेन प्रथम के समय की बात होती, विंध्य शक्ति के समय की बात होती तो मान भी सकते थे। इनके समय तक Vakataka इतने शक्तिशाली नहीं थे, तो ये थोड़ा सा अतिशयोक्तिपूर्ण वर्णन लग, वर्णन लगता है। और इनकी एक थी वत्सगुलम शाखा। तो अभी अभी जो हम लोग बात कर रहे थे, सब हम लोग बात कर रहे थे पदमपुर शाखा की, जिनकी नंदीवर्धन जिनकी राजधानी थी, और एक वत्सगुलम शाखा जो वो दो शाखा में जो बटे थे ये लोग प्रवरसेन प्रथम के समय ही, उनके तुरंत बाद बढ़ गए थे। ऐसा लगता है कि प्रवरसेन प्रथम के समय ही आ गया था डिफरेंस। तो ये उसकी सत्ता को, जो नरेंद्र सेन की सत्ता को उसके अपने संबंधी चुनौती दे रहे थे वत्सगुलम शाखा वाले लोग। तो नरेंद्र सेन ने जो है कुंतल की राजकुमारी से विवाह किया था। तो ये हो सकता है कि कुंतल देश, कुंतल देश से याद आ रहा है आप लोगों को, बाहुबली, बाहुबली में जो आ, आ, कौन सेना है, देवसेना, वो कुंतल देश की है, कुंतल देश की है ना देवसेना। तो ऐसा माना जाता है कि कदम राजकुमारी हो सकती है। हाल ही में पौनार से दो ताम्र सिक्के मिले हैं, दो ताम्र सिक्के मिले हैं पौनार आश्रम, याद है ना विनोबा भावे। तो यहाँ से ऐसा लगता है कि ये इस शासक से जुड़े हुए हो सकते हैं। तो वाकाटकों के इस वंश का अंतिम ज्ञात शासक पृथ्वीसेन था, अंतिम ज्ञात शासक पृथ्वीसेन था, ठीक है। अभिलेखों में ये पृथ्वीसेन मतलब द्वितीय कह लीजिए कि इसने अपने को मतलब राजवंश, अपने राजवंश को घोर संकट से दो बार उबारा। और इनकी जो है वाकाटकों की नंदीवर्धन शाखा का पतन जो हुआ वो वत्सगुलम शाखा की प्रतिद्वंदिता के कारण हुआ। मतलब ये दोनों जो शाखाएं थी, नंदीवर्धन शाखा यानी पदमपुर शाखा और वत्सगुलम शाखा, इनकी आपस में कंपटीशन शुरू हो गया होगा और इसके कारण, इसके कारण जो है दूसरे लोगों ने फायदा उठाया होगा, कौशल के नलों के साथ भी संघर्ष हुआ होगा और उसके बाद ये खत्म हो जाते हैं।
तो वत्सगुल्म शाखा का अंतिम ज्ञात शासक हरिसेन था। जैसे नंदीवर्धन का शाखा का अंतिम ज्ञात शासक पृथ्वीसेन था, उसी तरह वत्सगुल्म शाखा का अंतिम ज्ञात शासक हरिसेन था। और सबसे ज्यादा नंदीवर्धन शाखा के बारे में हमें इसलिए पता है कि उनकी उनके अभिलेख, उनकी चर्चा हमें ज्यादा मिली है। तो हरिसेन ने अपने राज्यारोहण के तीसरे तीसरे साल में मतलब थालनेर थालनेर पट्टिकाओं का निर्गत किया। और अजंता गुफा अभिलेख, अजंता गुफा अभिलेख बाराहदेव के अनुसार हरिसेन, कुंता, लवंती, कलिंग, कौशल, त्रिकूट, आंध्र, इन प्रदेशों तक इसने अपने शासन का विस्तार किया था। ये देखिए राजमाता का अनुदान है। प्रभावती गुप्ता, प्रभावती गुप्ता को राजमाता कहा गया है क्योंकि काफी साल तक वो शासन करती रही। तो प्रभावती गुप्ता ने जो है भूमि अनुदान के लिए जो किया उसको कहते हैं राजमाता का अनुदान। तो इसको अगर आप जूम करेंगे तो आपके काम की चीज मैं बता देती हूँ, सारा नहीं। जो प्रभावती गुप्ता का जो ताम्रपत्र अभिलेख रहा, तो इन ताम्रपत्रों का संरक्षण पूना के एक ताम्रकार बलवंत भाऊ नागरिक ने पारिवारिक धरोहर के रूप में किया जाता था। तो इनका नाम याद रखिएगा। ये जब ताम्रपत्र, बहुत सारे ताम्रपत्र पुणे से मिले और इसका संरक्षण कभी उनके परिवार में ऐसे किसी ने इनिशिएटिव लिया होगा, तो इन ताम्रपत्रों का जो संरक्षण जो आपने अपने क्लास सिक्स की एनसीईआरटी में ऐसे देखा है, ऐसे हुक में लगा हुआ है, तो वहां पर जैसे वहां पे पूना के एक ताम्रकार थे, तांबा का काम करने वाले, बलवंत भाऊ, बलवंत भाऊ नागरिक, उन्होंने पारिवारिक धरोहर के रूप में उसको किया जाता था, पारिवारिक धरोहर के रूप में कि ये उनकी परि, उनका पारिवारिक धरोहर है। और ये परिवार जो है मूल रूप से महाराष्ट्र के अहमदनगर से यहाँ आकर बसा था। तो नौ बट नौ नौ nine by one by four inch जो है आपका लंबा और पाँच से तीन बटे चार इंच चौड़ाई जो ताम्रपत्र अंडाकार मुहर वाला सील से एक छल्ले के रूप में जुड़ा हुआ है, अंडाकार मुहर वाला सील से एक छल्ले के रूप में जुड़ा हुआ है। और इस पर ब्राह्मी लिपि में, ब्राह्मी लिपि में उत्तर से दक्षिण दोनों लिपियों का प्रभाव इस पर मालूम पड़ता है, ब्राह्मी लिपि में लिखा गया है। तो ये इसमें जो है उन्होंने मतलब ये पूरा जो है जो लिखा है जिसका अनुवाद किया गया है, अनुवाद जो किया गया है वो यही है।
इन्होंने मतलब अपने वंश के बारे में, प्रभावती गुप्ता ने गुप्त वंश के बारे में भी, और ये जो है Vakataka अपने मतलब ससुराल का जो वंश था उसके बारे में भी लिखा है। तो यह इन्होंने शुरू किया है कि जो न, मतलब भागवत के द्वारा यह विजय प्राप्त कर ली गई है, जो नंदीवर्धन से गुप्तों के प्रथम राजा यशस्वी घटोत्कच महाराज हुए और उनके ख्याति लब्ध पुत्र महाराजा हुए यशस्वी चंद्रगुप्त प्रथम। फिर उनका पुत्र समुद्रगुप्त जो लिच्छवी प्रमुख कुमार देवी, लिच्छवी रानी थी ना कुमार देवी, चंद्रगुप्त प्रथम और कुमार देवी के पुत्र थे। फिर चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में उन्होंने बताया है, चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में अद्वितीय योद्धा हुए हैं और जिनकी कृति ने चार महासागर के जल का रस आस्वादन किया। तो चार महासागर मतलब भारत में अगर आप देखते हो तो इधर इधर जो है आपका अरब सागर है, इधर बे ऑफ बंगाल है, इंडियन ओशन है। तो मतलब इन लोगों जो है ये ऐसा ये बताते हैं कि जैसे ये पूरे क्षेत्र में, पूरे क्षेत्र में ये घूमे। तो उनकी उनकी बेटी अपने बारे में लिखती है कि उनकी बेटी यशस्वी प्रभावती गुप्त धारण गोत्र की थी, जो महादेवी कुबेर नागा की बेटी थी और यशस्वी नागवंश में उनका मतलब जन्म हुआ था कुबेर नागा। तो यानी कुबेर नागा से भी विवाह किया था चंद्रगुप्त द्वितीय ने। और जो वाकाटकों के महाराज यशस्वी रुद्रसेन द्वितीय की महारानी थी और दिवाकर सेन युवराज की माँ है, जो अपने अच्छे स्वास्थ्य में वह घोषणा करती हैं कि दंडुना गांव के बासिंदों ब्राह्मणों को जो गांव मतलब सुप्रतिष्ठ आहार के अंतर्गत आता है, मतलब उसमें वो दे रही हैं, यही बता रही हैं कि वो दे रही हैं। तो मतलब इतना जो लिखा हुआ है इसी से हमें इनकी पूरी वंशावली पता चल जाती है। ये पूरी वंशावली हम लोगों को इनकी पता चल जाती है इतने से ही। तो इसको बहुत प्रमुख साक्ष्य के रूप में इसको लिया जाता है, प्रमुख साक्ष्य के रूप में। अब ये सबसे पहला वाला जो लेक्चर मैंने आप लोग का लिया था ये चैप्टर नाइन का, तो चैप्टर नाइन का जो सबसे पहला लेक्चर लिया था वो लिया था मैंने आपका गुप्त वंश। फिर आज मैंने बताया आप लोग को Vakataka वंश। तो वाकाटकों पर अलग से आप लोग का क्वेश्चन आता है ऑप्शनल वालों को, जीएस वालों को सिर्फ प्रीलिम्स के क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाएंगे। Vakataka वंश पर ऑप्शनल वालों को हमेशा प्रश्न पूछा जाता है। तो आपको ये पूछा जा सकता है कि गुप्त मतलब वाकाटकों की का प्रशासन, Vakataka शासकों के बारे में, उनके प्रशासन के बारे में, और कभी गुप्त और Vakataka राज्यों की दोनों की प्रशासनिक संरचना पूछी जा सकती है, या Vakatako पर गुप्तों का प्रभाव था।
या कैसे कैसे अलग था। तो यही दोनों का मैं प्रशासन आप लोग को बता रही हूँ। जो जीएस वाले स्टूडेंट जो मेरी इस क्लास को देख रहे हैं, इसमें जितने टर्म्स आएंगे यानी शब्दावलियां, जितनी शब्दावलियां आएंगी उसको आप लोग नोट कर लीजिएगा, सारी शब्दावलियों को, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं कि एक राजा की क्या स्थिति थी। जब भी प्रशासन देखा जाता है, जब भी प्रशासन देखा जाता है तो ये देखा जाता है कि एक शासक की हैसियत क्या थी। तो लगभग मतलब 300 शताब्दी में शासकों ने काफी बड़े बड़े, जैसे उस समय जितने शासक हुए उन्होंने उन्होंने खूब बड़े बड़े राजनीतिक विरुद्ध धारण किए, बड़े बड़े उपाधियां धारण की ना इन्होंने। जैसे गुप्त सम्राटों ने ही महाराजा धीराज, परम भट्टारक, परमेश्वर, अभी आपने Vakataka ओं के बारे में बताया कि धर्म महाराज जैसी उपाधियां। तो ये इन सब उपाधियों को देखते हुए लगता है कि वो साम्राज्यवादी उपाधियां धारण करते थे, साम्राज्यवादी स्वभाव के थे और अपने को सर्वशक्तिमान दिखाना चाहते थे। इसके लिए उन्होंने अपने को देवताओं से संबंधित किया, अपने देवताओं के साथ अपने संबंधों को प्रदर्शित किया। और उन लोगों ने जैसे परद्वैत, ठीक है, परदैवत यानी देवता के देवता के सबसे बड़ा उपासक, परम भागवत, वासुदेव कृष्ण का सर्वोपरि उपासक। तो उन लोगों ने अपने को देवताओं से बहुत नजदीक दिखाया, देवताओं का संबंधी दिखाया अपने को। इस इससे फायदा इनको ये था कि वो अपने को, जो जनता है, जनता उनको देवता के रूप में पूजे। ये आपको बाद के मध्यकाल तक भी आपको ये दिखता है कि मध्यकाल के शासकों ने भी ये दिखाने की कोशिश की कि वो शैडो ऑफ द गॉड है। तो इनके आधार पर कुछ इतिहासकारों का मानना है कि गुप्त राजाओं ने राज सिद्धांत का प्रतिपादन किया। ठीक है, राज सिद्धांत का मतलब एक तरह से जैसे अपने मतलब आ, राजा के पद को प्रतिष्ठापित किया उन्होंने। इलाहाबाद प्रशस्ति, ये इलाहाबाद प्रशस्ति, ये इलाहाबाद प्रशस्ति नहीं है, आ, ये गलत पिक्चर है, ये तो लौरिया लौरिया नंदनगढ़ वाला है ये, ठीक है। ये इलाहाबाद प्रशस्ति जो है वो समुद्रगुप्त को धरती पर रहने वाले देव अथवा पुरुष, धनाढ्य, कुबेर, वरुण, इंद्र, अंतक यानी यम जैसे देवताओं के समकक्ष स्थान दिया गया है इलाहाबाद प्रशस्ति में।
तो मुहरों और अभिलेखों में राज्य की जिन प्रशासक और अधिकारियों का उल्लेख किया गया है, उन्हीं के आधार पर, उन्हीं के आधार पर हम ये निकालते हैं, उन्हीं के आधार पर हम ये बताते हैं कि अच्छा उस समय ये ये अधिकारी रहे होंगे। यही एक साक्ष्य है उस समय के अधिकारियों के बारे में जानने का। और कोई ऐसा नहीं है, कोई बताने वाला नहीं है कि हाँ उस समय ऐसा था, ऐसा था, ऐसा था। तो मुहरों और अभिलेखों से ही कुछ कुछ साहित्यिक स्रोतों में मिल जाता है हमें। तो इस मतलब साहित्यिक स्रोतों में यानी जैसे उनके समय जो किताबें लिखी गई हैं। तो वैशाली से प्राप्त छह जो मुहर हैं, छह मुहरों पर कुमारामात्य की चर्चा है। तो कुमारामात्य जो पद है, इसका मतलब ज़ाहिर है कि कुमार प्लस अमात्य, तो ये दीर्घ संधि है, अ और अ जुड़कर आ हो जाता है, तो कुमारामात्य। तो कुमारामात्य की चर्चा की गई है। इसका स्वतंत्र अधिकार रहा हो, ये हो सकता है इसका स्वतंत्र अधिकार क्षेत्र अथॉरिटी रहा हो, और ये और या तो ऑफिसर्स जो थे वही कुमारामात्य कहे जाते होंगे, क्योंकि भीटा मथुरा के पास एक जो गांव है जहां से बहुत सारे बहुत सारे हम लोगों को ऐतिहासिक साक्ष्य मिले हैं कुषाण काल से लेकर के गुप्त काल तक के, तो भीटा से प्राप्त मुहरों पर भी अमात्य नाम के अधिकारियों का जिक्र है। तो ऐसा लगता है कि जो कुमारामात्य कुमारामात्य जो होगा वो अमात्यों का या तो प्रधान होगा या शाही परिवार के किसी व्यक्ति की उपाधि होगा कुमारामात्य। वैशाली से भी एक मुहर मिली है, उस पर जिस कुमारामात्य का नाम अंकित है वो लिच्छवियों के प्रसिद्ध राज्याभिषेक जलाशय की देखरेख की दायित्व थी। ठीक है, लिच्छवियों के जो है प्रसिद्ध जो है जलाशय की देखरेख की का दायित्व वैशाली के उस कुमारामात्य को थी। तो कुमारामात्य एक पद था और ये बड़े अधिकारियों के साथ ये लगता होगा। तो ये बड़े अधिकारियों के साथ ये मतलब एक तरह से उपाधियां थी और ये वंशानुगत भी था। ये ऐसा लगता है कि वंशानुगत भी था। कैसे? तो आपको इलाहाबाद प्रशस्ति याद होगा। इलाहाबाद प्रशस्ति में जो है आ, समुद्र गुप्त की से जो जुड़ा हुआ है और हरिसेन ने जो लिखा है, तो इसमें हरिसेन खुद को अपने को कुमारामात्य कहता है कि वो एक कुमारामात्य संधि विग्रहित, कुमारामात्य संधि विग्रहित, दंड, वो महादंड नायक भी है और महासंधि विग्रहिक भी है और दंड नायक भी है। और वो महादंड नायक ध्रुवभूति का पुत्र था, यानी उसको वंशानुगत रूप से ये पद मिला था। और संधि विग्रहिक जो विदेशी मामले देखता था, ये संधि विग्रह का मतलब संधि कराने वाला, संधि देखने वाला, तो ये विदेश मंत्री एक तरह से होता था। और महादंडनायक जो न्याय का कार्य करते थे, न्याय और रक्षा का काम करते थे, तो महादंडनायक, तो वो मतलब दो पद पर था, एक साथ वो दो पद पर था और वो वो पद उसको वंशानुगत भी मिला हुआ था। इससे हमें ये पता चलता है। कुमार गुप्त ने एक करमदंड शिलालेख, कुमार गुप्त का जो करमदंड शिलालेख है उसमें कुमार अमात्यों की दो पीढ़ियों का उल्लेख है। तो उसमें एक व्यक्ति का आता है शिखर स्वामी, शिखर स्वामी, शिखर स्वामी जो चंद्रगुप्त द्वितीय के काल में था और उसका पुत्र पृथ्वी पृथ्वीशिन पृथ्वीशिन कुमार गुप्त प्रथम के काल में था। यानी चंद्रगुप्त द्वितीय के काल वाला, चंद्रगुप्त द्वितीय के काल से लेकर कुमार गुप्त प्रथम के काल तक सर्व किया गया था एक ही व्यक्ति ने। तो पृथ्वीसेन को महाबलाधिकृत बताया गया है। महाबलाधिकृत, महाबलाधिकृत का मतलब वही, ये जो सेनापति, सेनापति का ये पद था महाबलाधिकृत, माने सब महाबल, महाबल अधिकृत करने वाला, रखने वाला। तो इससे क्या जाहिर होता है हमें कि बड़े अधिकारियों को कुमारामात्य कहा जाता था और ये जो कुमारामात्य का जो पद होता था ये वंशानुगत भी होता था और एक व्यक्ति पर दोहरा दायित्व भी रहता था। जैसे अभी होता है ना कि कई बार एक ही मंत्री को दो मंत्रालय दे दिया जाता है, तो एक व्यक्ति को दो, दो, दोहरा दायित्व यानी दो डिपार्टमेंट, दो विभाग भी देखना होता था। जो पूरा साम्राज्य था वो प्रांतों में बटा था। इसकी बातें सब करते हैं, आपने पहले भी पढ़ा होगा। अगर गुप्त वंश के बारे में आपने पढ़ा होगा तो आपने इसको पहले भी पढ़ा होगा। तो गुप्त साम्राज्य प्रांतों में बटा था और इन्हें देश या भुक्ति कहते थे, इन्हें देश या भुक्ति कहते थे। तो प्रांतों को भुक्ति कहते थे और इसका जो गवर्नर होता था वो उपरिक होता था। तो आप यहाँ पर देखोगे भुक्ति, विषय और विधि, ये मुख्य, ये मुख्य विभाजन था गुप्त में। तो जो भुक्ति था उस, उसका जो हेड होता था वो उपरिक नामक अधिकारी होता था। उसका जो हेड था उपरिक ना, उपरिक नामक अधिकारी होता था और उसकी नियुक्ति सीधे सम्राट के द्वारा की जाती थी।
जैसे वैशाली से एक मुहर मिली है, उसमें तीरभुक्ति, तीरभुक्ति नामक उपरी की चर्चा की गई है। ऐसी दामोदरपुर ताम्रपत्र से भी, दामोदरपुर ताम्रपत्र से भी हम लोगों को एक मतलब एक पुंड्रवर्धन, पुंड्रवर्धन भुक्ति के ऊपर एक चिरात दत्त का उल्लेख मिलता है। ये पुंड्रवर्धन बंगाल में था, ये बंगाल में था पुंड्रवर्धन। तो वहाँ वो पुंड्रवर्धन जो भुक्ति है उसका एक उपरिक है चिरात दत्त, उसकी नियुक्ति कुमार, सम्राट कुमार गुप्त ने की थी। तो इससे हमें क्या पता चलता है कि जो भुक्ति का पद बहुत महत्वपूर्ण था, जो उपरिक का था, यानी भुक्ति का जो प्रधान था वो उपरिक कहलाता था, और ये जो उपरिक था इसकी नियुक्ति सीधे सम्राट द्वारा की जाती थी। और इनको कई, इनको बहुत सारे अधिकार, प्रांतीय स्तर पर इनको बहुत सारे अधिकार मिले हैं, क्योंकि उसी अभिलेख में लिखा हुआ है कि चिरात दत्त ने जो पुंड्रवर्धन का उपरिक था उसने कुमारामात्य वेत्रवर्मन को कोटि वर्ष, कोटि वर्ष यानी जिला कार्यालय, वहां कोटि वर्ष का अधिष्ठान अधिकरण यानी वहां का जो जिला कार्यालय था उसके प्रमुख के रूप में नियुक्त किया। यानी प्रांतीय स्तर पर जो भुक्ति कहलाया, प्रांतीय स्तर पर भुक्ति के स्तर पर जो उपरिक था वो वहां का प्रधान होता था और अपने अधीन वो अधिकारियों को नियुक्त करता था। इसे यही पता चलता है हमें। एक दूसरे दामोदरपुर, ये भी दामोदरपुर ताम्रपत्र भी, दामोदरपुर जगह भी बंगाल में ही है। दामोदरपुर ताम्रपत्र अभिलेख से हमें पता चलता है कि कुमार गुप्त प्रथम ने महाराजा जयदत्त की नियुक्ति इसी प्रांत के ऊपरी पद पर की थी। और जयदत्त ने एक आयुक्त भंडक को, भंडक को ये अधि मतलब कोटि वर्ष के जिला कार्यालय के रूप में, जिला कार्यालय के हेड के रूप में नियुक्त किया था। तो इस तरह से हमें इससे यही पता चलता है, हमें यही इससे पता चलता है कि ऊपरी को बहुत सारे अधिकार होते थे प्रांतीय स्तर पर। एक और ऊपरी का चर्चा हमें विष्णुगुप्त के शासनकाल का मिलता है और उसका नाम मिट गया है, लेकिन मतलब उसको उपाधि दी गई है। तो ये उपाधि महाराज, भट्टारक, राजपुत्र, स्वयंभू, स्वयंभू देव, ये ऐसी उपाधियां ली हुई हैं। यानी जो उपरिक थे, जो उपरिक थे वो उपाधियां भी ले सकते थे। तो उपरिक उपाधियां ले सकते थे, इससे हमें क्या पता चलता है? इससे हमें ये पता चलता है कि प्रांतीय स्तर पर, प्रांत के स्तर पर इनको बहुत शक्ति मिली हुई थी, पावर मिला हुआ था।
और इससे हमें ये भी पता चलता है कि एक तरह से प्रशासनिक सोपानीकरण था, प्रशासनिक सोपानीकरण था और इसमें उसकी स्थिति बहुत ऊंची थी। और जो गुप्त शासक बुधगुप्त हैं उनके एरन अभिलेख, बुधगुप्त का एरन अभिलेख काफी फेमस है। तो एरन अभिलेख में एक महाराज सुरिश्म चंद्र, एक उपरिक है महाराज, उपरिक है जिसको टाइटल जिसने लिया है सुरिश्म चंद्र का, ठीक है, सुर सुरश्मि चंद्र, सॉरी सुररश्मि, सुरश्मि चंद्र को एक लोकपाल कहा गया है। तो एक शब्द आता है लोकपाल, तो इसके अधीन कालिंदी और नर्मदा नदियों के बीच का क्षेत्र था। तो इसका मतलब कि यहाँ लोकपाल, आज का लोकपाल नहीं जो भ्रष्टाचार रोकेगा, लोकपाल का अर्थ उस समय प्रांतीय गवर्नर प्रतीत होता है। ऐसा लगता है इस ये जो प्रांत है जो भुक्ति कहलाया और इसका जो अधिकारी था उपरिक, उपरिक की उच्च शक्ति को देखते हुए, उपरिक की नियुक्ति संबंधी अधिकार को देखते हुए ऐसा लगता है कि हो सकता है कि राजवंश के ही लोग होंगे। तो जैसे मौर्य सम्राट का, जैसे मौर्य शासन का बिल्कुल ये स्पष्टता मिल जाता है कि जो प्रांतीय गवर्नर थे वो राज्यपाल कहलाए और वो राजकुमार ही होते थे। यहाँ पर बहुत क्लियर ये बात नहीं है, यहाँ पर एक बात बहुत क्लियर नहीं है कि वो राजकुमारी होते थे, लेकिन आपने देखा कि ऊपरी बड़े-बड़े उपाधियां भी ले रहा है और बड़ी-बड़ी नियुक्तियां भी कर रहा है। तो इसका मतलब कि वो राजवंश से ही होगा, शाही परिवार से ही संबंधित रहता होगा। तो सौराष्ट्र जो था ये गुप्त साम्राज्य का एक महत्वपूर्ण प्रांत था, सौराष्ट्र जो कि गुजरात में है। तो स्कंदगुप्त का जूनागढ़ अभिलेख, ये जूनागढ़ अभिलेख दो लोगों से जुड़ा है, तो आपने पहले पढ़ लिया है, मैंने ही पढ़ाया है आप लोगों को पिछले चैप्टर में। तो एक तो रुद्रदामन, शक शासक रुद्रदामन से जुड़ा है और एक स्कंदगुप्त से जुड़ा है। तो स्कंदगुप्त के जूनागढ़ अभिलेख में सुदर्शन झील के विषय में जानकारी हमें मिलती है। सुदर्शन झील जिसका जो मौर्य काल में बना था, ठीक है, ये मौर्य काल में आपका सुदर्शन झील बना था और इसमें इससे कई शासक जुड़े, इसके जीर्णोद्धार से कई शासक जुड़े।
तो ये जैसे इस, इसके बारे में आप जानते हैं कि इसको बनाया था किसने? इसको बनाया था सुदर् चंद्रगुप्त मौर्य ने। तो चंद्रगुप्त मौर्य यहाँ पर हमेशा गवर्नर का शासन रहा। तो चंद्रगुप्त मौर्य चंद्रगुप्त मौर्य के समय में कौन था? पुष्यगुप्त। पुष्यगुप्त था। पुष्यगुप्त यहाँ का गवर्नर था और उसने सुदर्शन झील का निर्माण कराया था। और फिर अशोक अशोक के समय अशोक के समय अशोक के समय इसकी मरम्मत कराई गई और उस समय इसका गवर्नर था तुषाश। तुषाश उस समय इसका गवर्नर था अशोक के समय। और फिर इसकी दोबारा हमें मिलती है कि रुद्रदामन के काल में इसका जीर्णोद्धार कराया गया था। तो रुद्रदामन के समय रुद्रदामन के समय इसका गवर्नर था सुविशाख। सुविशाख था। और स्कंदगुप्त के समय स्कंदगुप्त के समय इसका गवर्नर हो गया पर्णदत्त। पर्णदत्त सौराष्ट्र का गवर्नर है, यानी सौराष्ट्र का गोप्त्री गोप्त्री गोप्त्री, ये नोट करिएगा जीएस वाले, गोप्त्री राज्यपाल को कहा गया। अच्छा जीएस वाले क्या ऑप्शनल वाले भी नोट करेंगे, तो ऑप्शनल वाले ही जीएस वाले भी होंगे, तो ऑप्शनल प्लस जीएस आपका हो जाएगा। स्पेशली जीएस इसलिए कहा कि बहुत सारे इसमें ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने ऑप्शनल नहीं दिया होगा, मैं history ऑप्शनल नहीं रखा होगा। तो गोप्त्री गोप्त्री था पर्णदत्त यहाँ का, और पर्णदत्त ने अपने पुत्र चक्रपालित को सौराष्ट्र का जो है प्रशासक नियुक्त कर दिया था। यानी इसको वहां पर प्रांत के स्तर पर, प्रांत के स्तर पर इसको ये अधिकार मिला हुआ था। प्रांत के स्तर पर इसको ये अधिकार मिला था कि ये वहां पर प्रशासक नियुक्त कर सके, तो इसने अपने बेटे को कर दिया। तो ये हमेशा याद रखिएगा। तो इससे इतने शासक जुड़े हुए थे। तो स्कंदगुप्त के समय हो गया पर्णदत्त। तो इतने लोग इससे जुड़े हुए हैं, किससे? सुदर्शन झील से। सुदर्शन झील से इतने सारे लोग जुड़े हैं। तो शासकों के समय सभी शासकों का ही नाम आता है, और सभी शासकों के समय इसकी मरम्मत कौन कराता है? तो इसकी मरम्मत वहां के गवर्नर कराते हैं। तो चंद्रगुप्त मौर्य के समय पुष्यगुप्त, अशोक के समय तुषाश, रुद्रदामन के समय सुविशाख और स्कंदगुप्त के समय पर्णदत्त।
तो गुप्त गुप्त संवत 136 में अत्यधिक वर्षा के समय झील टूट गया था, इसलिए चक्रपालित ने दो वर्ष का समय लगाकर इसको फिर से फिर से जो है इसका मतलब एक में इसको दोबारा जो है कराया था। तो गुप्त संवत के हिसाब से वैसे चार सौ छप्पन संतावन आएगा, वैसे चार सौ छप्पन संतावन में इसको बांधा गया था। तो इस अभिलेख से हमें क्या पता चलता है कि एक पिता के द्वारा पुत्र को प्रशासनिक दायित्वों का हस्तांतरण किया जा रहा था। पद पद तो वंशानुगत था, वो हमें हरिसेन की उससे पता चल जाता है कि पद वंशानुगत था। ठीक है, पद वंशानुगत था। इसके साथ हमें ये भी पता चलता है, इसके साथ हमें ये भी पता चलता है कि प्रशासनिक दायित्वों का प्रशासनिक दायित्वों का हस्तांतरण भी हो रहा था। ठीक है, प्रशासनिक दायित्वों का हस्तांतरण भी किया जाता था। तो ये जो भुक्ति थे वो जिलों में बटे थे। तो भुक्ति के नीचे जो जिले थे उन्हें क्या कहा गया? विषय, जो मैंने अभी आपको बताया, भुक्ति विषय। और विषय के नीचे, विषय के नीचे अभी नेक्स्ट स्लाइड में है विधियां। तो विषय का जो हेड होता था वो कौन होता था? विषयपति। विषय का हेड विषयपति होता था और विषयपति की नियुक्ति इस भुक्ति, भुक्ति का जो हेड होता था वो करता था, जिसमें मतलब ऊपरी, ऊपरी का आता है, कई बार राज्यपाल कहे जाते हैं, गोप्त्री कहे जाते हैं, उनके द्वारा होता था। तो हूण शासक तोरमाण, हूणों का आक्रमण गुप्तों के समय हुआ था, स्कंद गुप्त ने हरा दिया था इनको, पर स्कंद गुप्त के बाद हूण प्रभावी हो गए थे। तो इनके शासक तोरमाण और मिहिरकुल, तोरमाण का बेटा था मिहिरकुल, दो बहुत फेमस है इसमें। तो तोरमाण के समय एरन स्तंभ लेख जारी हुआ था और इससे पता चलता है कि गुप्तोत्तर काल में भी गुप्तकालीन प्रशासनिक इकाइयों का अस्तित्व बना हुआ था। ठीक है, तो इसमें जो है ग्राम स्तरीय पर, ग्राम स्तरीय पर भूमि हस्तांतरण के संबंध में निर्देश दिया गया है। दामोदर पुत्र, दामोदरपुर ताम्रपत्र से बंगाल प्रांत के बारे में हमें पता चलता है। और ये, ये कौन किया था? तो उस समय ग्राम स्तर के अधिकारी ने किया था। तो मतलब ये ऊपरी को काफी ये दिए गए थे, पावर दिए गए थे, और ऊपरी के साथ ऊपरिक और विषयपति, ये मतलब ऊपरिक हो गया अगर अधिकारियों में कहे तो जैसे प्रधानमंत्री और फिर मुख्यमंत्री, तो पहले राजा फिर ऊपरिक, सबसे पहले राजा हो गया, फिर ऊपरिक हो गया, ऊपरिक के नीचे विषयपति हो गया, और विषयपति जो था जिला स्तर पर, जिला स्तर पर जो मुख्यमंत्रियों के नीचे मुख्यमंत्रियों के नीचे जो विषयपति है यानी कलेक्टर है, कलेक्टर को हेल्प करने के लिए, कलेक्टर को हेल्प करने के लिए कई अधिकारी हैं। तो वही आप देख रहे हो, नगर श्रेष्ठी, नगर श्रेष्ठी तो ये व्यापारियों का प्रधान होता था, उस नगर का हेड होता था। सार्थवाह ये व्यापारियों के काफिले का प्रधान होता था। प्रथम कुलिक ये मुख्य शिल्पी, मुख्य शिल्पी होता था। प्रथम कायस्थ ये मुख्य लिपिकार होता था। ऐसे कई अधिकारी विषयपति को मदद करते हैं, ऐसे कई अधिकारी हैं, ठीक है। विषयपति के नीचे, विषयपति के नीचे ऐसे अधिकारी हैं, सार्थवाह, ठीक है। यहाँ पर हो गया कौन सा, कायस्थ, कायस्थ हो गया, और यहाँ पर कुलिक हो गया। ये लोग मदद करते थे विषयपति को। तो विषयपति इनके, इनकी मदद से शासन करता था। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि विषय के नीचे, विषय के नीचे कई बस्तियों को मिलाकर एक और प्रशासनिक इकाई बनी थी विधि। तो सिर्फ विधि नहीं कहा गया इसको, विधि कहा गया, पट कहा गया, भूमि, पथक, पेट, कई सारे नामों से जाना गया। विधि, पट, भूमि, पथक, पेट, आप देख पा रहे हैं कई सारे नामों से, कई सारे नामों से इसको जाना जाता था। जो विषय के नीचे विधि इसमें सबसे फेमस है, इसकी चर्चा, इसकी चर्चा कई किताबें करती हैं। पर पट, भूमि, पथक, पेट, तो पेट, पेट शब्द का उल्लेख हमें पल्लवों के समय आता है, तो याद रखिएगा इसको। तो विधि का हेड कौन था? तो इसमें महतर आता है, आयुलन या विधि महतर जैसा शब्द आता है। तो आपको अभी क्या क्लियर हो गया कि प्रशासनिक इकाई भुक्ति, फिर विषय और फिर विधि या पेट। यहां पर हो गया उपरिक, यहां पर हो गया आपका विषयपति, और यहां पर कौन हो गया, महतर या आयुलक, ठीक है, आयुलन, आयुलक नहीं आयुलन। तो इस तरह से इनका वो चलता था। तो ग्राम स्तर पर, ग्राम स्तर पर जो ग्रामिक होता था, मतलब विधि के नीचे, विधि तो कई बस्तियों को मिलाकर हुआ ना, विधि के नीचे भी एक ग्राम हो गया। तो ग्राम स्तर पर जो स्थानीय शासन होता था वो स्थानीय शासन जो है ग्रामाध्यक्ष का चुनाव किया जाता था।
ग्रामाध्यक्ष का चुनाव किया जाता था और ऐसे मतलब जो जितने भी जैसे जो मतलब एक तरह से ग्राम अध्यक्ष कह लीजिए, प्रधान कह लीजिए, प्रधान कह सकते हैं आप इसको। तो ग्राम ग्राम प्रधान ग्राम प्रधान होते थे इसके लिए वृद्धों वृद्धों को वृद्धों को ज्यादा अनुभवी माना जाता है ना, तो वृद्धों को लिया जाता था। तो बुधगुप्त के शासनकाल में जो अभिलेख है उसमें जो है मतलब अष्टकुल अधिकरण की चर्चा हुई है, यानी एक किसी गांव में आठ सदस्यों वाला एक बोर्ड है जिसमें सभी वृद्ध होते थे और इस परिषद की अध्यक्षता कौन करता था? मेहतर। तो मेहतर शब्द मेहतर शब्द ऐसा लगता है कि गांव के मुखिया को कहा जाता था और जो ये परिषद है वो पंच हो गए, वो पंच हो गए। तो इस तरह से गांव का शासन चलता था। तो ग्राम वृद्ध, ग्रामिक या परिवार के मुखिया, ये सभी मेहतर ही कहे जाते थे। परिवार का मुखिया भी मेहतर कहा जाता था और गांव का मुखिया भी मेहतर ही कहा जाता था। चंद्रगुप्त द्वितीय के समय में हम लोगों को एक सांची अभिलेख मिलता है, इसमें पंचमंडली का उल्लेख है। तो पंचमंडली यानी ग्राम स्तर का ये एक प्रतिनिधि परिषद था। गुप्त सम्राटों के लिए केंद्रीय शासन की बात करें, ये तो हमने प्रशासनिक इकाइयां और उन इकाइयों में शासन कौन करता था उसकी बात की हमने। केंद्रीय शासन में सम्राटों की सहायता देने के लिए एक मंत्री परिषद का अस्तित्व हमें दिखता है। इलाहाबाद प्रशस्ति में, इलाहाबाद प्रशस्ति में जिस सभा का उल्लेख हमें मिलता है, हरिसेन का लिखा हुआ, वो भी एक मंत्री परिषद की तरफ इशारा करता है। तो इसमें उच्च पदाधिकारियों में एक संधि विग्रहित था। तो जैसा कि मैंने बताया कि विदेशी मामलों को देखता था, बिल्कुल नोट कर लीजिएगा, इसको याद रखिएगा। तो ये विदेशी ये विदेशी मामलों को देखता था जो संधि विग्रहित था। तो विदेशी मामलों में राज्यों से संबंध, युद्ध की घोषणा, समाप्ति, संधि होगा या आक्रमण होगा, ये सब तो इस सिंपल है कि विदेश नीति। ये विदेश मंत्री था, ये विदेश मंत्री था और ये विदेश नीति ही तय करता था। फॉरेन पॉलिसी क्या होगा, किस राज्य के साथ किस पॉलिसी को फॉलो किया जाएगा, यही अपनाता था।
इलाहाबाद प्रशस्ति का में जो हरिसेन हरिसेन ने अपने को क्या कहा है? संधि विग्रही कहा है, संधि विग्रहिक और महादंडनायक। जो उदयगिरी अभिलेख है चंद्रगुप्त द्वितीय का, वो संधि विग्रह वीरसेन वीरसेन सब के विषय में बताता है और कहता है कि वो एक कवि भी थे, वीरसेन शब एक कवि भी थे। तो इलाहाबाद प्रशस्ति और उदयगिरी अभिलेख से हमें, इन दोनों अभिलेखों से हमें पता चलता है कि संधि विग्रह के पद पर जो बैठता था वो सिर्फ अधिकारी मात्र नहीं होता था, बल्कि वो उसमें कई क्षमताएं होती थी, यानी बहुत काबिल व्यक्ति को, काबिल व्यक्ति को ही, काबिल व्यक्ति को ही संधि विग्रहिक बनाया जाता था। तो ये एक महत्वपूर्ण पद था। इसी तरह से एक हमें पद मिलता है दंडनायक या महादंडनायक। 300 से 300 से लेकर और 600 शताब्दी के बीच हमें इस इन पर इस पद का बार बार चर्चा कई अभिलेखों में मिलता है। तो ऐसा माना जाता है कि ये उच्चस्थ न्यायिक और सैन्य अधिकारी होंगे। ये न्यायिक अधिकारी भी होंगे जो फैसला भी सुनाते होंगे कि आपके, और ये सैन्य सैन्य अधिकारी भी होंगे। तो वैशाली से एक हमें मुहर मिलता है अग्निपुत्र। एक अग्निपुत्र नाम का एक व्यक्ति महादंड नायक है, वैशाली से हमें एक मिलता है। ठीक है, तो ये जो न्यायिक होंगे उच्च पद पर, जैसे सबसे मतलब न्याय का कार्य करते होंगे, और ये सैन्य अधिकारी इस तरह से होंगे कि इनके अधीन सैन सेना होती होगी जिसकी मदद से ये शायद दंड दिलवाते हो। बाकी तो सेनापति महाबलाधिकृत है ही ना। तो इलाहाबाद प्रशस्ति में ऐसे तीन महादंड नायकों का उल्लेख आया है। हरिसेन तो एक है ही, हरिसेन, ठीक है, हरिसेन तो मतलब इसमें उनके पिता भी महादंड नायक ही थे, तो हरिसेन तो खुद महादंड नायक थे, संधि विग्रहिक थे। उनके ध्रुवभूति उनके पिता महादंड नायक भी थे और खाद्यत पकित भी थे। ये खाद्यत पकित का मतलब जो रसोई का हेड होता था, जो शाही घराने में जो रसोई बनती थी, तो उस रसोई का जो प्रधान होता था, रसोई का प्रधान मतलब मास्टर शेफ नहीं, लेकिन अब वो रसोई में क्या बनेगा नहीं बनेगा सारा जो मैनेजमेंट देखता होगा, उसको खाद्य पकित कहा गया। तो वंशानुगत स्वरूप का बोध होता है, पहले ही हम लोग बात कर चुके हैं। तो इस अभिलेख के अनुसार तिलक भट्ट नाम के एक महादंडनायक ने, तिलक भट्ट नामक एक महादंडनायक ने, ठीक है, इसको वो करवाया था। भीटा से एक हमें ऐसी अभिलेख मिलता है भीटा से, तो इसमें एक विष्णु रक्षित नाम का एक महादंडनायक का उल्लेख है।
तो ये जो विष्णु रक्षित है, जो कि एक महादंड नायक भी है, इसके पास महाश्वपति का भी पद था। तो महाश्वपति का पद यानी घुड़सवार सेना का जो संचालक था महाश्वपति। महाश्वपति का मतलब महा प्लस अश्व, ठीक है, महाश्वपति। तो महाश्वपति का भी पद था इस पर, और इसने कुमारामात्य की नियुक्ति की थी, मतलब अन्य अधिकारियों की भी इसने नियुक्ति की थी। बाकी अभिलेख और मोहरों पर सेना के उच्च अधिकारी का उल्लेख हमें महाबलाधिकृत के रूप में मिलता है। बलाधिकृत और महाबलाधिकृत, बलाधिकृत और महाबलाधिकृत के रूप में हमें सेना के उच्च अधिकारी का उल्लेख हमें मिलता है। तो मैंने कहा ना कि महादंडनायक वो सैनिक कार्य भी करता था, तो ऐसा लगता है कि वो उस संदर्भ में करता होगा, न्याय के संदर्भ में। जो सेना का उच्च अधिकारी था वो महाबलाधिकृत था। वैशाली के एक मुहर पर हमें यक्षवत्स, एक व्यक्ति का नाम है, यक्षवत्स नाम के एक भाटाश्वपति, भाटाश्वपति नाम का उल्लेख आता है। तो भाटाश्वपति ये पैदल और घुड़सवार, पैदल और घुड़सवार सेना का प्रधान होगा। तो आपने देखा महाश्वपति, महाश्वपति, महाश्वपति जो घुड़सवार सेना का प्रधान होगा, और अभी आपने देखा भाटाश्वपति, तो भाटाश्वपति का मतलब भाट सैनिक, पैदल सैनिकों का, पैदल सैनिकों का ये प्रमुख था। कुछ घुड़सवार सैनिक भी रहते होंगे, खुद घोड़े पर चलता होगा। ऐसे ही एक मुहर पर हमें रण भंडारगाराधिकरण, रण भंडारागाराधिकरण, रण, इसमें देखो तीन शब्द है, रण भंडार, भंडारगार, भंडारगार जैसे होता है ना शस्त्रागार, भंडारगार, और एक इस पर आता है शब्द है इसमें अधिकरण, अधिकरण। तो इसमें जब भी अधिकरण यानी अथॉरिटी, तो रण के, रण यानी सेना, ठीक है, सेना का जो भंडार गृह था उसका ही अधिकारी था, सेना के भंडार गृह का अधिकारी। ऐसे ही हम लोग को एक वैशाली के ही एक वैशाली से कई मुहरें प्राप्त हुई हैं, उस पर बड़ा संदेह रहता है कि गुप्त काल की हैं कि किसी और मतलब अन्य काल की हैं, लेकिन कुछ मुहरें तो स्पष्ट है, ज्यादातर पे ये होता है, लेकिन यही माना गया है लास्ट में कि गुप्त काल की हैं। तो उनके मुहरों पर दंडपार्श्विक, दंडपार्श्विक के कार्यालय का उल्लेख आता है, मिलता है हमें। तो ये दंडपार्श्विक का कार्यालय का मतलब जैसे ये लगा, ऐसा लगता है कि जिला स्तरीय का आरक्षी कार्यालय होगा, जिला स्तरीय पर, जिला स्तर पर। और ये दंडपार्श्विक मतलब जैसे वही आरक्षी यानी वही पुलिस इंस्पेक्टर टाइप का।
तो प्रत्यक्ष रूप से राजा के लिए जो उत्तरदायी अधिकारी थे, यानी राजा के प्रति जो पूरी तरह रिस्पॉन्सिबल, राजा जिनसे सवाल करेगा, राजा जिनसे उत्तर मांगेगा, उसके लिए दो अधिकारियों का आता है। एक तो महाप्रतिहार, शाही सुरक्षा के सैनिक, और दूसरा खाद्यत पकित, शाही रसोई का अधिकारी। तो महाप्रतिहार शाही सुरक्षा के सैनिक यानी जो बॉडीगार्ड्स थे और जो रक्षा करते थे महल की, राजा की, तो वो महाप्रतिहार कहलाया। और एक खाद्यत पकित था, खाद्यत पकित यानी शाही रसोई, शाही रसोई का प्रमुख था ये। तो इस तरह से कई अभिलेखों से हमें ऐसे उनके बारे में पता चलता है, जैसे एक तरवर पद, महाप्रतिहार और तरवर, तो ये एक ही एक ही उस संदर्भ में इसका इस्तेमाल हुआ। ये वैशाली के ही मोहरों से हमें ये मिलता है। तो ये तरवर नाम का एक उच्चस्थ पद अधिकारी था ये, और ये नागार्जुन कोंड से जो प्राप्त अभिलेख है, प्रारंभिक अभिलेख, उससे हमें मिलता है। तो अमात्य और सचिव भी उच्चाधिकारियों की सूची में है, और ये कई अलग अलग भागों का संचालन करते थे। जैसे एक कोई भाग नहीं था, सभी भागों में सभी भागों में ये विभागों का संचालन करते थे। और खुफिया जानकारी के लिए दूतक दूतक भी बहाल किया जाता था, यानी दूत, दूत से दूतक हुआ। तो उच्चस्थ अधिकारियों की सूची में ही आयुक्तों का जिक्र है, और इसमें जो है ये इनकी तुलना आप गुप्तकालीन आयुक्तों से कर सकते हैं, जो अर्थशास्त्र में बात की गई है। तो इसी तरह से जो है मतलब ये आयुक्त जो शब्द आता है, ऐसा लगता है कि राजा की मदद करते होंगे पूरी तरह से, हर तरह से राजा को जब भी जरूरत पड़ती होगी। एक होता है ना कि सॉरी, ये ऐसा होता है ना कि सर्दी में आप सारा बंद कर देते हो, ठंड न लगे, रूम वूम आप सब बंद कर देते हो, तो ऑक्सीजन लेवल कम हो जाता है, तो उसकी वजह से ये बार बार ये आते हैं। ऐसा मत सोचना कि मुझे नींद आ रही है। तो ऑक्सीजन लेवल कभी जब कम हो जाता है, आज जैसे ठंड बढ़ गई है एकदम से, तो एकदम से ठंड बढ़ी है तो मैंने पूरी तरह से खिड़की दरवाजे सब बंद कर दिए हैं, जिस रूम से आप लोग का मैं क्लास ले रही हूँ, तो इसलिए ऐसा हो रहा है। तो ये आयुक्त, ये जो आयुक्त थे ये उच्च अधिकारी में थे और ये राजा के आसपास रहते होंगे और राजा के आसपास रहकर ये सभी कार्यों को करते होंगे।
इलाहाबाद प्रशस्ति में हमें एक वर्णन मिलता है कि जो पराजित शासक थे, जिनको समुद्रगुप्त ने पराजित किया था, बाद में उनकी भूमि उनको वापस दे दी गई थी। पहले उनको पराजित किया गया था, फिर देखा गया था, फिर उनकी भूमि उनको वापस कर दी गई थी। तो इसमें समुद्रगुप्त के आयुक्तों की सक्रिय भूमिका थी कि कैसे कैसे वापस किया जाएगा। तो इस तरह से एक और हमें दामोदरपुर दामोदरपुर पट्टिकाओं से ही हमें एक और प्रमुख प्रशासन का वो मिलता है कि एक भांडक भी था, भांडक भांडक। तो ये जो ऐसा लगता है कि ये जो भांडक होगा, ये भांडक जो होगा ये वो देखता होगा, भांड देख का वो पूरा वो दे, देखता होगा। एक और जो है वैशाली में के एक मुहर है, वहां पर एक तिरभुक्ति, तिरभुक्ति नाम के एक विनय शीत स्थापक, विनय शीत, इस पे भी तीन है, विनय, शीत और स्थापक। ये सभी संस्कृत में नेम्स हैं, अभिलेख संस्कृत में है, संस्कृत में है। तो इसका जो अनुवाद हुआ है उससे ये निकला है कि ये नैतिक और सामाजिक, नैतिक और सामाजिक अनुशासन की स्थापना करने वाले होंगे। जैसे राजयुग करते थे ना, जैसे गुप्त मौर्य काल में राजयुग और धर्म महामात्र करते थे, और मध्यकाल में जाओगे तो एक अधिकारी का नाम आपको मिलेगा मुहतसिब, मुहतसिब नाम के अधिकारी का उल्लेख मिलता है। तो ऐसा लगता है कि ये एक ऐसा अधिकारी होगा जिसने नैतिक और सामाजिक अनुशासन की स्थापना की होगी। स्थापना कर मतलब स्थापना क्या की होगी, लोगों में ये कायम रहे उसके लिए देखता होगा। बाकी इससे ज्यादा विस्तृत सूचना इस अधिकारी के बारे में उपलब्ध नहीं है, नाम से ही अर्थ निकाला गया है। तो Vakataka, अब अब बात करते हैं वाकाटकों की उसकी, ठीक है। अब बात करते हैं, ये गुप्तों का था, ये गुप्तों का प्रशासन था, गुप्त प्रशासन। अब बात करते हैं, यहाँ पर हेडिंग नहीं है, मैं हेडिंग दे, दे देती हूँ ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। अब हम लोग बात करने जा रहे हैं Vakataka प्रशासन की। Vakataka प्रशासन यानी वाकाटकों का प्रशासन। तो इसमें ये upinder singh कहती हैं कि Vakataka अभिलेखों में, अब Vakataka अभिलेखों में हमें इनकी प्रशासनिक संरचना की जानकारी कम मिलती है। वाकाटकों का जो साम्राज्य था वो, वो भी प्रांतों में विभाजित था, लेकिन उसे हम भुक्ति नहीं कहते थे, उसे क्या कहते थे, राष्ट्र या राज्य।
प्रांतों को राष्ट्र कहा गया, राष्ट्र या राज्य कहा गया। जैसे वेलोरा अभिलेख में, वेलोरा अभिलेख में कई ऐसे नाम आए हैं, तो उसको देख के यही लगता है पक्कन राष्ट्र, पक्कन राष्ट्र आया है वेलोरा अभिलेख में। चंपक अभिलेख में भोजकट राष्ट्र, पंडूरना अभिलेख में वरच, वरच राज्य, वरुच राज्य, दूधिया और पंडरना पट्टिकाओं पर अरम्मी राज्य का उल्लेख है। और ये सभी अभिलेख प्रवर से द्वितीय के काल के हैं। तो ऐसा लगता है कि ये अपने प्रांतों को कहते होंगे, ठीक है, ये अपने प्रांतों को कहते होंगे, इसको देख के ये लगता है। तो यानी प्रांतों को जो गुप्त भुक्ति कहते थे, गुप्त भुक्ति कहते थे, और ये क्या कह रहे हैं, राष्ट्र, राष्ट्र कह रहे हैं या राज्य कह रहे हैं। तो इनका जो प्रांतीय गवर्नर थे राष्ट्र और राज्य के, उनको राज्याधिकृत कहते थे। क्या कहते थे? राज्याधिकृत। इनका जो प्रधान था राष्ट्र राज्य का, उनको कहते थे राज्याधिकृत, राज्याधिकृत कहा जाता था इन्हें। और फिर से राष्ट्र को फिर किसमें बांटा जाता था? तो फिर इसको विषय भुक्ति, भुक्ति में बांटा जाता था, ठीक है। प्रांत को पुनः, प्रांत को पुनः विषय, आहार और भोग और भुक्ति। भुक्ति यहाँ पर सबसे छोटी इकाई है, तो इसको पहले राष्ट्र हो गया आपका, ये देखिए यहाँ पर पहले राष्ट्र, ऐसे देखिए पहले राष्ट्र, फिर हो गया आपका विषय, विषय यानी जैसे प्रांत, प्रांत फिर जिले, और फिर आता था भोग, जिसे हम लोग विषय के नीचे विधि कहते थे, भोग या भुक्ति। तो ये, ये बड़े से लेकर बड़ा से छोटा असेंडिंग ऑर्डर में था। तो गुप्त काल में भुक्ति जो सबसे बड़ी इकाई थी, वाकाटकों में, वाकाटकों में भुक्ति सबसे छोटी इकाई है, यानी विधि की जगह पर है। तो जो Vakataka अनुदान है, अनुदान लेख क्यों कहा जा रहा है इसको? क्योंकि सा, ये सारे के सारे भूमि अनुदान, भूमि, भूमि यानी जब लैंड, भूमि अनुदान का मतलब जब लैंड ये लोग डोनेट करते थे, दान में देते थे, जब ये लोग भूमि को अनुदान में देते थे तो उसके बारे में ये लोग लिखते थे। जैसे अभी प्रभावती गुप्ता का मैंने आपको पढ़ाया ना कि राजमाता का अभिलेख, तो प्रभाव इस तरह से ये लोग करवाते थे।
ऐसे ये लोग करवाते थे कि जैसे दे दिया जिसको जिसको दिया तो जिसको दिया उसका नाम किसको दिया और दे, अपने बारे में सब कुछ, देने वाले के बारे में सब कुछ जो दान करता है, तो उससे हमें पता चलता है। तो Vakataka, वाकाटकों के बारे में हमें इनके अनुदान लेखों से ही पता चलता है। तो इनके अनुदान लेखों में एक सर्वाध्यक्ष, सर्वाध्यक्ष नाम का अधिकारी मिलता है। ये अपने अधीन एक कुल पुत्र, अपने अधीन इसने एक कुल पुत्र नाम के अधिकारी की नियुक्ति करते थे ये अपने अधीन, और ये उनको निर्देश देते थे। तो ये सर्वाध्यक्ष, सर्वाध्यक्ष यानी सबका अध्यक्ष, सर्वाध्यक्ष देख का मीनिंग तो यही निकलता है, सर्वा यानी सबका अध्यक्ष। तो ये एक बड़ा अधिकारी था और अपने अधीन ये कुलपुत्र नामक, जैसे कलेक्टर है, कलेक्टर है जिले का और उसके अधीन ही जिले के सारे अधिकारी आ जाते हैं और उनको वो निर्देश दे करके सारा शांति व्यवस्था बना कर रखता है। बिल्कुल ऐसे ही है। तो कुलपुत्र जो थे, जो कुलपुत्र थे उनके द्वारा विधि व्यवस्था बनाए रखने का काम दिया जाता था कि भाई लॉ एंड ऑर्डर, तुम लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन रखो, ये कहा जाता था कि विधि व्यवस्था बना कर बना कर रखो। एक और ये छत्र और भट्ट, छत्र और भट्ट जो अधिकारी थे ये राज्य के दमनकारी शक्तियों का प्रतिनिधित्व करते थे। मतलब एक तरह से अस्थायी अस्थायी ये लोग सैनिक थे और जो लोग जो लोग नियमों का उल्लंघन करते थे उनको एकदम मौके पर ही दंड देना। इसके साथ साथ ये भीतरी क्षेत्रों से राजस्व वसूली का भी काम करते थे और विधि व्यवस्था बनाए रखने में भी सहयोग देते थे। कौन? तो हम छत्र और भट्ट की बात कर रहे हैं। कुलपुत्र जो विधि व्यवस्था बनाकर रखते थे उनको ये मदद करते थे विधि व्यवस्था को बनाकर रखने में, और साथ में ये उस क्षेत्र से राजस्व वसूली भी करते थे। फिर एक अधिकारी आता है रज्जुक। तो ये मौर्यकालीन अधिकारी था, मौर्यकालीन अधिकारी था रज्जुक या राजू का, बाद में रज्जुक एक ऐसे भी लिखा हुआ मिलेगा आपको, शुद्ध शब्द शायद यही है, रज्जुक राजू का। तो ये मौर्यकालीन राजस्व अधिकारी होता था और इसकी तुलना की जाती है आज के कलेक्टर से, आज के कलेक्टर से इसकी तुलना की जाती है। ठीक है, एक सेकेंड, आप कहेंगे मैम एक सेकेंड कहती हैं, एक सेकेंड कितनी देर में होता है, है ना? एक सेकेंड में कितना टाइम, अभी देखो अभी कम से कम हो गया होगा बीस सेकेंड, है ना? पर वो आदत है।
आज ठंड बहुत बढ़ गई है, ऐसा लग रहा है जैसे एसी चल रहा हो। तो ये रज्जुक, ये शुरू में राजस्व अधिकारी के तौर पर थे और बाद में अशोक ने इनका इस्तेमाल किया था धर्म के प्रचार में कि कोई धर्म, जैसे धर्म प्रचार के लिए एक तो उसने अलग से अधिकारी रखी थी धर्म महामात्र, पर ये जो राजूक थे उनको उसने शक्ति दी थी कि कोई पालन कर रहा है तो पुरस्कार दो, पालन नहीं कर रहा है तो उसको दंड दो। और धर्म महामात्र सिर्फ धर्म का प्रचार करते थे। तो ये जो रज्जुक थे, ये रज्जुक, ये जो प्रवर सेन द्वितीय की जो इंदौर पट्टिकाएं हैं उसमें इनका नाम आता है, उसमें इन, इनका इन अधिकारियों का नाम आता है। और ये ऐसा लगता है कि जो भूमि अनुदान दी जाती थी, तो जैसे आपने देखा ना प्रभावती गुप्ता ने कैसे लेख लिखवाया है, तो ये शायद लेखाकार के रूप में ये काम करते होंगे जो रज्जुक थे। इन्होंने जब भी भूमि अनुदान किसी को दिया तो उसको पूरा लिखवाया, पूरा लिखवाया, कभी तांबे पर लिखवाया, कभी पत्थर पर लिखवाया। तो ये सारा, ये भी तो एक प्रबंध का काम था, तो ये उसको करते होंगे। तो राज्यारोहण द्वितीय, सॉरी प्रवर सेन द्वितीय के, के राज्यारोहण के बाद कई सारे मतलब अलग-अलग वर्षों में अलग-अलग सेनापतियों का नाम आता है। कई जैसे सेनापति भी थे तो उसके बाद के जैसे अलग-अलग वर्षों में सेना, कई अलग-अलग सेनापतियों का नाम आता है। जैसे एक हमें जो अभिलेखीय साक्ष्य से मिलता है, Vakataka ओं का जो वत्सगुलम शाखा था, इसका एक मंत्री था वाराहदेव। वत्सगुलम शाखा का एक मंत्री था वाराहदेव। वाराहदेव ने, वाराहदेव ने बौद्ध संघ को एक गुफा आश्रय दिया था, जिसे गुफा बनवा के देते थे, आश्रय का स्थान ही होता था ये, तो गुफा आश्रय नहीं उसको कहा गया है। तो एक गुफा उसने बनवा के दी जो कि अजंता गुफा संख्या 16 थी। तो उसके बाहर अभिलेख है, उसके बाहर अभिलेख है, लगभग बीस, बीस प्रत्यात्मक पंक्तियां हैं और हरिसेन ने अपनी पूरी वंशावली लिखवाई है इसमें। तो हरिसेन के अधीन वाराहदेव थे, मतलब एक हरिसेन ने लिखवाया है, वो राजा था, तो हरिसेन के अधीन उसका मंत्री है वाराहदेव।
और वराहदेव हरिसेन के अधीन और उसके पिता देवसेन के अधीन वराहसेन के पिता हस्तिभोज थे। तो ये आप कैसे समझ रहे हो इसको? जैसे ये दो बाप बेटों का है, तो हरिसेन राजा जब बनता है, जब हरिसेन राजा बनता है तो हरिसेन, हरिसेन के अधीन, हरिसेन के अधीन कौन है? वराहदेव है। वराहदेव उसका मंत्री है। किसका? हरिसेन का मंत्री है। तो इसने अपने अभिलेख में बताता है कि हरिसेन, हरिसेन के जो पिता थे, हरिसेन के जो पिता थे वो थे देवसेन, देवसेन, ठीक है, देवसेन, पिता देवसेन। इनके अधीन, इनके अधीन जो मंत्री था वो वराहदेव का पिता था, यानी जो हरिसेन का मंत्री है उसका पिता, और उसका नाम था हस्ती सेना, सॉरी हस्ती सेना नहीं, हस्ती भोज। देवसेना ही आजकल मेरे दिमाग में घूमता रहता है, हस्ती भोज। तो उसमें वो कहता है, उसमें कहता है हस्ती भोज के विषय में कि वो एक चौड़े वक्ष, हरिसेन ने इसे लिखवाया है, वो समुद्रगुप्त वाला हरिसेन नहीं, ये दूसरा हरिसेन है। तो ये कहता है कि चौड़े वक्ष, चौड़े वक्ष यानी चौड़ा सीना वाले, सहिष्णु, अत्यंत क्षमतावान और शांत व्यक्ति थे ये, और इन्होंने शत्रुओं के संग का विनाश कर दिया। ये बहादुर भी उतने ही थे। हस्तिभोज के बारे में हरिसेन कहता है अपने मंत्री के पिता के बारे में, जो उसके हरिसेन के पिता के समय मंत्री थे, तो उन्होंने शत्रुओं के संग का विनाश कर दिया। और लोक कल्याण की दृष्टि से देखते हैं तो वो अपनी प्रजा के लिए पिता, अपनी प्रजा के लिए पिता और माता और मित्र के समान थे, अपनी प्रजा को इतना प्यार करते थे। जो देवसेन है, मतलब हरिसेन के जो पिता देवसेन, उन पर इतना विश्वास करते थे कि देवसेन ने अपना सारा राजपाट सब कुछ हस्ती सेना पर, हस्ती सेना नहीं, हस्ती भोज, हस्ती भोज पर छोड़कर खुद भोग विलास में लिप्त रहते थे। तो मंत्रियों पर ये लोग इतना ट्रस्ट करते थे, ठीक है। तो एक गोड़ा, गोड़ा के घटोत्कच गुफा है, वहां से भी हमें पता चलता है नाम, जिसने निकल मतलब अभिलेख को निर्गत कराया, अभिलेख को जारी कराया है। लेकिन बाकी जब सभी साक्ष्य देखते हैं तो उसे ऐसा लगता है कि वराहदेव का ही अभिलेख रहा होगा और वराहदेव ने ही इसको लिखवाया होगा।
तो इस अभिलेख में कहा गया है कि इस परिवार को उच्च कोटि का बलूर ब्राह्मण बताया गया है। बलूर ब्राह्मण, इसके मतलब ये वराहदेव और हस्ती भोज, इस परिवार को जो है बलूर का ब्राह्मण बताया गया। यानी मंत्री कौन थे? तो मंत्री उस समय, मंत्री उस समय ब्राह्मण हुआ करते थे। तो ये तो शासक भी ब्राह्मण थे, तो मंत्रियों का भी आता है, मंत्री भी ब्राह्मण हो हो सकते हैं। तो हर चीज जो है ऐसे नहीं लिखती हैं upinder singh, सबका साक्ष्य देते हुए लिखती हैं, साक्ष्य के आधार पर लिखती हैं। इनके सामंतों ने भी कुछ अभिलेख जारी किए, वाकाटकों के सामंतों ने भी कुछ अभिलेख जारी किए। तो उन अभिलेखों में जो हमें प्रशासनिक शब्दावलियां मिलती हैं कई सारी, उससे तो उससे भी हमें पता चलता है कि अच्छा प्रशासन में ये लोग थे। यही जरिया है, यही जरिया है जानने का। तो मेकल के शासक भरत बल, भरत बल ने एक बमहनी अभिलेख है उनका, उसमें वो एक रहसिक नामक, एक रहस्य, रहसिक नाम के अधिकारी की चर्चा करते हैं। तो उससे पता चलता है रहसिक कौन होगा, अनुमान लगाया गया है। लिखा हुआ कई सारे तो नेम हमें मिले हैं अधिकारियों के, पर लिखा हुआ नहीं है कि ये करते क्या थे, तो वहां पर इतिहासकारों ने अनुमान लगाया है। तो ऐसा लगता है कि रहसिक जो है वो एक गुप्त अधिकारी होगा, एक गुप्त अधिकारी होगा, राजा का विश्वास पात्र, और राजा के आसपास रहता होगा। कोई सामने से बड़ा दायित्व नहीं दिखता होगा, पर राजा के लिए वो सबसे सबसे विश्वसनीय व्यक्ति होगा जो सब खबरें उसको देता होगा और एकदम सही सही सलाह। तो इसी अभिलेख में, किस अभिलेख में? बमहनी अभिलेख में ग्रामकूट या मुखिया का भी जिक्र है। तो यानी उस समय मुखिया को ये लोग ग्रामकूट कहते थे, ग्रामकूट। Vakataka अपने क्षेत्र में मुखिया को ग्रामकूट कहते थे। और देववारिक, देववारिक जो है, देववारिक पद गांव के आरक्षी प्रमुख का था। कौन सा? देववारिक। ग्रामकूट तो याद रहेगा आप लोगों को, और एक ये याद रखिएगा आप लोग, देववारिक। तो ये गांव का आरक्षी प्रमुख का मतलब जो सुरक्षा देखते थे। तो Vakataka में, वाकाटकों में एक भाट जो शब्द आता है, तो इनकी तुलना गंडक नामक अधिकारी वर्ग से की जा सकती है। और बाकी इसमें जो है आ, कुछ प्रशासनिक इकाइयाँ जो इनकी देखने को मिलती हैं, तो एक द्रोणाग्रक और द्रोणमुख भी, द्रोणमुख भी इनकी प्रशासनिक इकाई थी। तो द्रोणमुख इनका जो है अधिकारी द्रोणग्रक नायक होता था। तो ये द्रोणमुख ऐसा लगता है, ये आपको मैंने एक बताया कि ये मुद्रा भी कहीं कहीं एक मुद्रा के तौर पर भी मिला है। और ये जो द्रोणमुख है, ये जो द्रोणमुख एक प्रशासनिक इकाई है, और यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है कि अगर इसका अधिकारी इसने द्रोणग्रक नायक बनाया है तो अधिकारी तो इसके साथ साथ ही रहेगा, जब जब जरूरत पड़ेगी तब, मतलब जहां जहां पर वो साथ में रहेगा, ठीक है। द्रोणग्रक नायक साथ में ही रहेगा अधिकारी। तो ये मतलब द्रोणमुख एक जैसे इसका प्रशासनिक अधिकारी है तो जहां पर भी द्रोणमुख है वहां पर द्रोणग्रक नायक होगा। अब बात करते हैं राज्यों का राजस्व का स्रोत कहाँ से आता था, सबसे इंपॉर्टेंट। अभी आपने पढ़ा गुप्त प्रशासन और Vakataka प्रशासन। इन राज्यों का जो राज्य भाई सबसे जरूरी चीज ये होता है, किसी भी राज्य का आधार क्या होता है? रेवेन्यू, किसी भी राज्य का। और हर शासक सबसे पहले इसको डिजाइन करता है, उसको प्रशासन को चलाने के लिए अधिकारी रखने हैं, सुरक्षा के लिए उसको क्या रखना है, सेना, सुरक्षा के लिए सेना भी रखनी है। तो सबसे पहले वो वही बताता है, वही करता है कि भाई रेवेन्यू की व्यवस्था करो, मुद्रा की व्यवस्था करो, कैसे होगा। तो इनका हम वाकाटकों का और गुप्तों का देखते हैं कि राजस्व के स्रोत क्या थे। तो नारद स्मृति, नारद स्मृति ये क्या कहता है कि प्रजा राजा को इसलिए राजस्व देती है क्योंकि वह उन्हें सुरक्षा प्रदान करता है, तो यानी उचित ठहराया गया। नारद स्मृति में यह उचित ठहराया गया कि क्यों देती है प्रजा कर, प्रजा क्यों देती है? तो उन्होंने एक प्रजा राजा को इसलिए कर देती है कि राजा उनको सुरक्षा प्रदान करेगा। कामंदक का जो नीति सार है उसमें सुझाव दिया गया कि राजा को राजस्व और संदर्भ में एक माली या दूध दोहने वाले इंसान की तरह होना चाहिए, मतलब कर लेने को सही माना गया है, टैक्स लेने के लिए सही माना गया है। पर टैक्स कैसे लेना चाहिए? तो दू एक माली जैसे कभी फूलों को बर्बाद नहीं करता, उसमें से सिर्फ कुछ फूल चुन लेता है पर वो फूलों को बर्बाद नहीं करता।
वो ये भी देखता है कि फूल आगे भी ये पौधे ज़िंदा रहे ताकि हमको फूल आगे भी मिलता रहे। इसी तरह से एक दूध दुहने वाला जो इंसान होता है, वो पूरी तरह एक दिन ही दूध सारा नहीं निचोड़ता, कुछ वो बछड़ों को पीने के लिए छोड़ता है, कुछ दूध वो छोड़ देता है बछड़ों को पीने के लिए और कुछ गाय की सेहत के लिए। तो नीतिसार नीतिसार ने कहा कि एक राजा को, एक राजा को कैसे व्यवहार करना चाहिए कर कर मामले में, कर वसूलने के मामले में, तो उसको जो है एक माली की तरह या फिर दूध दुहने वाले इंसान की तरह उसको व्यवहार करना चाहिए। तो अर्थशास्त्र की तरह कामंदक का जो नीतिसार है वो भी शाही कोष को महत्वपूर्ण बताता है, कहता है शाही कोष बहुत महत्वपूर्ण है। एक मिनट का ब्रेक। हाँ जी, तो सेशन थोड़ा लंबा है, मैंने सोचा एक ही दिन में ये पूरा आप लोगों को प्रशासन वित्त सब करा दूं, तो ऐसे में तो थोड़ा सा ब्रेक बनता है और आप तो पढ़ते पढ़ते ब्रेक ले रहे होंगे, है ना। तो कामंदक का नीतिसार अर्थशास्त्र की तरह शाही कोष के महत्व को भी बताता है और राजस्व के स्रोतों का भी उल्लेख करता है कि राजस्व कहाँ कहाँ से आता होगा। तो देखो, गुप्त सम्राटों ने विजय अभियान भी बहुत किए और निर्माण भी कराए, बहुत सारे साहित्यकारों को संरक्षण भी दिया, विकास इनके समय दिखता है। इसको स्वर्ण काल कहते हैं। स्वर्ण काल इसीलिए कहते हैं क्योंकि सांस्कृतिक विकास होता है इनके समय। तो वास्तुकला में दिखता है वो हमें, ललित कलाओं में दिखता है हमें, तो उसके लिए इनको राजस्व की तो जरूरत पड़ी होगी। साम्राज्यवादी महत्वाकांक्षाओं को पूरा करने के लिए भी और बाकी विकास के लिए भी और अपने लिए भी।
तो इनमें राजस्व विभाग के संबंध में काफी विस्तृत जानकारी दी गई है। किनमें? गुप्त अभिलेखों में। तो अब आप लोग सभी अधिकारियों का नाम नोट कर लीजिएगा और कॉन्सेप्ट बना के रखिएगा कि किस तरह से इनका राजस्व वो चलता था, एक वो कर लीजिएगा। तो अक्षपटलाधिकृत ये ऐसे अधिकारी थे जो राजकीय लेखा जोखा रखा करते थे। तो ये कौन थे? ये अक्षपटलाधिकृत। गया से जो ताम्रपत्र मिला है, तो ये संदिग्ध ताम्रपत्र क्यों? ये गुप्त शासकों का था या नहीं था, इस पर इस पर जो है बहुत बहस होती है। तो उसमें जो है उस ताम्रपत्र में भूस्वामी का उल्लेख आता है और वो समुद्रगुप्त के अधीन अक्षपटलाधिकृत था। समुद्रगुप्त के अधीन अक्षपटलाधिकृत था और उसने ताम्रपत्र, जो ताम्रपत्र जिसको पढ़ के हमें पता चलता है, उसने उस ताम्रपत्र को जारी करने का आदेश भी दिया था। तो जो ये राजकीय लेखा जोखा रखने वाले जो अधिकारी थे उनको भी वेतन के रूप में भूमि दे दी जाती होगी। इसी तरह भूमि हस्तांतरण के लिए जब भूमि हस्तांतरित की जाती थी तो इस संबंध में पुस्तपाल नामक अधिकारी होते थे जो भूमि हस्तांतरण का लेखा जोखा रखते थे। भाई रखना ही पड़ेगा। इस समय आप देख रहे हो कि भूमि अनुदान बहुत हो रहा है, इस समय भूमि अनुदान बहुत हो रहा है और किसको किसको भूमि दी गई है, तो एक तो आपको भूमि दी जा रही है दान के रूप में, तो दान वाली भूमि तो लगभग पक्की हो गई, आपको दान में मिल ही गई वो। और एक भूमि दी जा रही है आपको वेतन के रूप में। आपने देखा कि किस तरह से महाअक्षलापटाधिकृत को भूमि दी गई है, वो वो लैंडलॉर्ड भी है। तो जो वेतन के रूप में भूमि दी जाती होगी तो उसके लिए तो अपना लेखा जोखा रखना ही पड़ा पड़ता होगा। और दान में कौन कौन सी भूमि हमारे पास है, कौन कौन सी दी जा चुकी है, तो उसके लिए एक पुस्तपाल पुस्तपाल नामक अधिकारी का पता चलता है हमें। कितनी तरह के कर थे, तो उसमें जैसे बलि, उद्रंग, हिरण्य, ऐसी कई शब्दावली आती हैं गुप्त अभिलेखों में। Vakataka अभिलेख में जो दो अलग शब्द आते हैं, एक आता है क्लिप्त और एक आता है उपक्लिप्त।
क्लिप्त और उपक्लिप्त, ये Vakataka अभिलेखों में आता है। और गुप्त अभिलेखों में बलि, उद्रंग, हिरण्य ऐसे नेम्स आते हैं। तो भाग जिसका आप उत्तर वैदिक काल से ही पढ़ते आ रहे हो, तो भाग राजा के लिए सबसे सुरक्षित उपज का हिस्सा होता था और ये प्राचीन काल से चला आ रहा था। नारद स्मृति में भी इसको कृषि उत्पाद का एक बटे छः और याज्ञवल्क्य की स्मृति में भी कहा गया है कि एक बटे छः हिस्सा सबसे आइडियल होता है। पहाड़पुर, बेलग्राम ताम्रपत्रों से भी इस बात की पुष्टि होती है कि किसी अनुदान का एक बटे छह हिस्सा जो उत्पादित अनाज के अनुसार तय किया जाता है, राजा को जाना चाहिए, राजा को जाना चाहिए। ठीक है, तो एक बटे छह हिस्सा एक पारंपरिक मानदंड है, बाकी राजा अपने जरूरत के हिसाब से इसको बढ़ाता घटाता था। तो घटाता तो नहीं था, बढ़ाता ही था। ठीक है, घटाता था कहीं कहीं धार्मिक स्थानों पर। तो मनुस्मृति में, मनुस्मृति में कहा गया है कि एक बटे छह, एक बटे आठ और एक बटे बारह, ये हिस्सा अलग-अलग उपज पर अलग-अलग लिया जा सकता है। इसी तरह भाग के साथ एक भोग भी आता है, एक भाग है और दूसरा भोग है। तो ये भोग नामक कर की भी चर्चा की गई है। तो ये भोग क्या होता होगा, कहते हैं ना भोग लगा दो, भोग ग्रहण करो। तो ऐसा माना जाता है कि ये भोग जो है फल, फूल, ईंधन, पुष्प, इनके रूप में, मतलब अनाज के रूप में नहीं, अनाज के रूप में नहीं, नकद के रूप में नहीं, ये जो भी होता होगा उनके पास फल, फूल, ईंधन, उसके रूप में जो लिया जाता होगा उसको भोग कहा जाता होगा, यानी जो ग्रामीण समय समय पर राजा को देते थे। तो राजा के द्वारा पारंपरिक रूप से जो प्राप्त किया जाता था वो उपज का एक भाग होता था और उस समय समय पर निर्धारित किया जाता था और उनसे लिया जाता था कर के रूप में। तो वो ये आपका क्या था, भाग था। एक बलि का उल्लेख आता है, बलि, ये बलि क्या था, बलि भी एक कर का नाम था, याद रखिएगा। तो काफी पहले से इस बलि का उल्लेख आया है। अब ये बलि कैसा कर होता होगा, तो इसकी व्याख्या कर के लिए ही हुआ है, कर के संदर्भ में ही, जहां जहां करों की बात हुई वही हुआ है। तो फिर इसे बलि क्यों कहा गया? तो इसको ऐसा लगता है कि राजा के द्वारा जो मतलब लिया जाता था कृषि उत्पादन पर, वो तो भाग होता था, और ये भी किसी भूमि पर लिया जाने वाला कर ही होता होगा, या फिर ये धार्मिक कर होता होगा बलि, क्योंकि बलि प्रथा हम जानते हैं कि बलि प्रथा पहले से चल रही थी, तो उसी तरह से ये भी धार्मिक कर के रूप में ही, धार्मिक कर के रूप में ये बलि प्रथा होगा, बलि होगा, ये कर होगा। इसी तरह एक उपरिकर आता है, उपरिकर। तो उपरिकर क्या होता होगा? तो उपरिकर कर उनसे लिया जाता होगा जिन किसानों का भूमि पर सीधा अधिकार नहीं होगा, वो अस्थायी कृषक होंगे और भूमि को पट्टे उट्टे पर लेकर के वो खेती करते होंगे, उनसे ये कर लिया जाता था उपरिकर। ठीक है, तो उपरिकर हो गया आपका भाग, भोग, बलि, उपरिकर। ऐसी एक और आता है उद्रंग, एक और कर आता है उद्रंग। उद्रंग के विषय में काफी मतभेद है, मतलब ये कर का कौन सा था इस पर इतिहासकार अलग-अलग बात करते हैं। तो ये अस्थायी रैयतों पर से लिया जाता होगा, ऐसा लगता है कि जैसे उपरिकर, उपरिकर जैसे लिया जाता था अस्थायी रैयतों से, तो हो सकता है कि उद्रंग अस्थायी रैयतों से लिया जाता होगा। और राज तरंगिणी में जो उद्रंग के बारे में लिखा होगा तो ये एक तरह का अवलोकन कार्यालय था। तो इसी आधार पर व्याख्या की जाती है कि जिला में स्थानीय आरक्षी थानों के रख रखाव के लिए एक प्रकार का आरक्षी, आरक्षी कर था ये। आरक्षी कर था कि आपकी सुरक्षा के लिए, आपके रख रखाव के लिए, जैसे कैसे आप लोग सोसाइटी में गार्ड रहता है, उस गार्ड की पेमेंट जाती है सबसे टैक्स वसूल करके, सबसे कर, कर वसूल कर, तो बिल्कुल ये उसी तरह से था ये। पर एक दूसरी व्याख्या है कि उद्रंग को उदक से जोड़ते हुए, यानी सिंचाई से जोड़ते हुए सिंचाई कर के रूप में देखा गया। सबसे ज्यादा उद्रंग इसी में मान्य है। मैंने बहुत सारी किताबों में देखा है कि उद्रंग को ज्यादातर इतिहासकार सिंचाई कर के रूप में ही ज्यादातर इतिहासकारों ने सेलेक्ट किया है, सिंचाई कर के रूप में ही। तो हिरण्य, अब हो गया आपका हिरण्य, उपरिकर, उद्रंग, हिरण्य। तो हिरण्य क्या था? तो ये भी एक कर था, था कर, इसमें कोई संदेह नहीं। पर ये कैसा कर था? तो इसको ये माना जाता था है कि ये मतलब नकद अनाज के बदले लिया जाता होगा, अनाज के बदले, अनाज के बदले नकद रूप में जो कर लिया जाता होगा उसको हिरण्य कहा जाता होगा, ऐसा यही माना जाता है। ठीक है, कि जो राजा का अनाज का हिस्सा है उसके, उसके जगह, उसकी जगह पर आप नकद दे दो। इसके अलावा और भी कई कर आए हैं, जैसे एक कर आता है वातभूत।
वातभूत, सब नोट करते जाइएगा। वात, कफ, पित्त, वात, जिसपे पूरी इलाज टिकी हुई है आयुर्वेद की, होम्योपैथ की, इसको वातभूत कहा गया। अब इसका एग्जैक्ट अर्थ नहीं बताया, पर इसके मतलब जो सुझाव दिया गया वो यही दिया गया कि वायु और आत्मा से जुड़े हुए, वायु और आत्मा से जुड़े हुए अनुष्ठानिक कार्यकलापों अनुष्ठानिक कार्यकलापों के निष्पादन के लिए, परफॉर्मेंस के लिए ये कर लिया जाता होगा वात भूत। एक और कर आता है हलिक। देख के तो लगता है कि हल पर लिया जाता होगा। हलिक का मतलब ही, हलिक देखते ही लग रहा है कि हल पर लिया जाता होगा, या फिर ये वैकल्पिक रूप से अतिरिक्त कर होगा फवाजिल की तरह, जो उस भूमि पर लिया जाता होगा जिस पर एक ऋतु में एक हल के द्वारा कृषि संपन्न होती है, या तो उस पर लिया जाता होगा। पर हली कर को हल पर लगा हुआ कर के रूप में ही देखा गया है। इसी तरह से नगरों में मतलब जो कर लिए जाते थे उसमें एक शुल्क भी बहुत महत्वपूर्ण था। शुल्क, हर चीज पर एक शुल्क ली जाती थी। जैसे होता है ना, आप लोग जैसे देते हो, कई तरह के देते हो, विक्रय कर, सेल टैक्स देते हो आप, मनोरंजन कर देते हो आप, आ, सड़क से गुजरना हो तो आप टोल टोल टैक्स देते हो। तो ऐसे ऐसे ऐसा लगता है कि ऐसे नगरों में लिया जाने वाले शुल्क होगा, नगरीय जीवन से संबंधित जो गतिविधियां होंगी। स्कंदगुप्त का एक बिहार स्तंभ शिलालेख है, उसमें शौल्किक नामक शौल्किक नामक एक अधिकारी की चर्चा है। तो ये शौल्किक नामक अधिकारी क्या करता था? तो इस शुल्क को शुल्क को कलेक्ट करता था, तो वो शौल्की कहलाया। और Vakataka अभिलेखों में जो एक अलग से नाम आया ना, क्लिप्त और उपक्लिप्त, तो ये क्या है क्लिप्त और उपक्लिप्त? बीसी सरकार कहते हैं कि क्लिप्त का तात्पर्य होगा क्रय कर और उपलिक उपक्लिप्त होगा विक्रय कर। बीसी सरकार क्लिप्त का तात्पर्य क्रय कर मानते हैं और मैटी मैटी कहते हैं कि ये किसी प्रकार का कर ही नहीं था, बल्कि भूमि का राजकीय अधिकार की अभिव्यक्ति मात्र थी। मतलब भूमि पर राजकीय अधिकार है और ये इन इनसे मतलब इन शब्दों से पता चलता था।
तो इसको हम upinder singh कहती हैं कि इसको कुल मिलाकर ये माना जा सकता है कि ये गौड़ प्रकृति के कर होंगे, यानी बहुत वैल्यू नहीं होगा, भूमि कर नहीं होगा, सिंचाई कर नहीं होगा, मतलब ये ऐसी कर होगा कोई साधारण सा। राज्य का जो राजस्व स्रोत थे इसमें शुल्कों के अलावा, इन टैक्सेज के अलावा खनन, खनन, लवण खनन यानी खनिज निकालना ये लोग जान गए थे, खनिज निकालना जान गए थे ये लोग पहाड़ों से। धरोहर, खजाने का, इन पर जो शाही एकाधिकार होता था, इन पर शाही एकाधिकार होता था और उससे भी कर आता था। और जो गांव के लोग होते थे, अगर कोई सेना का व्यक्ति या फिर राजा के अधिकारी जब जाते थे गांव में तो उनके लिए वो चारा, खाद, ईंधन ये सब उपलब्ध कराते थे। जैसे सेना अगर गुजर रही है तो उसके लिए भी उपलब्ध कराते थे ये। अग्रहार, एक अग्रहार गांव का चर्चा आप लोग चोल काल में पढ़ोगे, बहुत लंबा चैप्टर जाएगा वो। तो अग्रहार के रूप में जो दी जाने वाली भूमि थी उस पर ये कर नहीं लगाए जाते थे। तो अग्रहार गांव वो था जो ब्राह्मणों को दिया जाता था, ब्राह्मणों को जो दान में दिया जाता था, ठीक है, जो ब्राह्मणों को विशेष रूप से दान दिया जाता था व्यक्तिगत रूप से, उसको तो कहा गया ब्रह्मदेय। और जो मंदिरों के लिए दान दिया गया, मंदिरों के खर्च के लिए, ठीक है, तो जो मंदिरों के खर्च के लिए दान में दिया गया उसको कहा गया अग्रहार। तो अग्रहार गांव से नहीं लेते थे, अग्रहार गांव से किसी भी तरह का कर नहीं लिया जाता था। तो ये मतलब एक तरह से लॉस था, ये गुप्त शासकों के लिए आप ये कह सकते हो कि एक तरह का लॉस था। तो आपने पढ़ा पूरा का पूरा, आपने आज पढ़ा है, आज आपने पढ़ा गुप्त प्रशासन, और गुप्त ही नहीं Vakataka. वाकाटकों के बारे में आपने पढ़ा, जिसके बारे में किताबें बहुत कम लिखती हैं। सिर्फ प्रभावती गुप्ता, सिर्फ प्रभावती गुप्ता का चर्चा कर देती हैं, सब कर देती हैं किताबें। ध्रुवसेन द्वितीय से उनकी, उनका विवाह हुआ था, इससे ज्यादा बात नहीं करते, बल्कि कई बार उनके पति का भी नाम नहीं रहता, सिर्फ प्रभावती गुप्ता का नाम रहता है। पर आज आपने इस क्लास में वाकाटकों के बारे में पूरी डिटेल में पढ़ी।
तो Vakataka, Vakataka कौन थे, कहाँ पर शासन करते थे और वाकाटकों का और गुप्तों का प्रशासन कैसा था। तो प्रशासन में आपने जो है वित्त और प्रशासन दोनों पढ़ा और इसमें पूरा आपने वित्त और प्रशासन दोनों पढ़ा और साथ में केंद्रीय, केंद्रीय और प्रांतीय सभी पढ़े आपने। तो इसमें बहुत सारे टर्मिनोलॉजीज आए आपको, तो इन सभी टर्मिनोलॉजीज को नोट कर लीजिएगा और अपना एक कॉन्सेप्ट रखिएगा, ठीक है। एक कॉन्सेप्ट रखिएगा दिमाग में, और कुछ ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। पढ़ाई कर रहे हो पढ़ाई करो आप, और कुछ मत सोचो और यही सब कैलकुलेट करते रहो। 2021-22 के लिए जो बैचेज हैं तो ये पुराना डेटा है, ठीक है। ये जो है आपका 10 दिसंबर से ये बैच शुरू हो गया है, 10 दिसंबर से ये शुरू हो चुका है। history की बैच शुरू हो गई है 10 दिसंबर से और ये चल रहा है। अभी ज़्यादा दिन हुआ नहीं है, आज है पंद्रह ता-, सोलह तारीख, आज 16 तारीख है। तो इसमें ऑल्टरनेट डेज पर क्लासेस थी, कभी-कभी रेगुलर भी है, तो आपका इसमें ज़्यादा नहीं है, ठीक है। इसमें ज़्यादा नहीं है, ज़्यादा निकला नहीं है, मतलब ज़्यादा तो है, ज़्यादा निकला नहीं है, तो आप उसके पहले ही, पहले ही इसको आप ज्वाइन कर लो, ज़्यादा निकले उसके पहले ही। और जीएस बैच चल रहा है, सभी पेपर के लिए होगा ये, तो फिलहाल ये पेपर 1 के लिए चल रहा है। इसमें नींव मजबूत करने के लिए एनसीईआरटी और एनसीईआरटी, एनसीईआरटी के बाद स्टैंडर्ड बुक्स को आधार बनाकर मुख्य परीक्षा। तो यानी ये जो मेरा कोर्स है जीएस का, इसमें प्रीलिम्स, प्रीलिम्स प्लस मेंस दोनों की तैयारी होगी आपकी, प्रीलिम्स भी होगी और मेंस की भी होगी। तो जो सब्जेक्ट मैं पढ़ा रही हूँ उसमें प्रीलिम्स मेंस दोनों की आपकी एक साथ हो जाएगी। तो चैप्टर पढ़ते हुए जो तरीका रहेगा, एनसीईआरटी पढ़ने के बाद स्टैंडर्ड बुक्स में चैप्टर पढ़ते हुए नोट्स बनाते हुए, स्टैंडर्ड बुक ऐसा नहीं कि बिपिन चंद्रा शुरू कर दिया या जैसे upinder singh चल रहा है, ऐसे नहीं। मैं खुद अपने पीडीएफ, अपने पीडीएफ और अपने नोट्स मैं आपको दूंगी।
जिसके आधार पर मैं आपको पढ़ाऊंगी और मेरा जो नोट्स होगा वो स्टैंडर्ड बुक में जो भी है वो कुछ भी उसमें छूटा नहीं रहेगा। तो चैप्टर पढ़ते हुए और नोट्स बनाते हुए, नोट्स बहुत ज़रूरी है बनाना, नोट्स बहुत ज़रूरी है बनाना, अपना हैंड रिटन नोट्स बहुत ज़रूरी है। तो चैप्टर पढ़ते हुए, नोट्स बनाते हुए, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस साथ साथ करना है, चैप्टर वाइज, चैप्टर वाइज करना है ये आपको। और नहीं करे करोगे तो पता नहीं चलेगा कि लिखना कैसे है। पढ़ तो लिया, इसको प्रेजेंट कैसे करना है ये आपको पता भी नहीं चलेगा। तो history सोशियोलॉजी ऑप्शनल बैच पढ़ना है तो आप RINKULIVE कोड के साथ आइए। ये मेरा टेलीग्राम लिंक है, जाते जाते मैं आपको बता देती हूँ, ये मेरा टेलीग्राम लिंक है, यहीं पर आप मुझे कांटेक्ट करेंगे और ये मेरा कोड है। तो let's crack it, let's crack it with Rinku Singh and let's crack it with Unacademy. Thank you for watching this session. मिलते हैं फिर नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए आप सब लोगों को all the best, bye bye.